नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं सारे विद्यार्थी बढ़िया होंगे और जबरदस्त तरीके से अपनी क्लासेस को कर रहे होंगे। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं आज के सेशन को, क्योंकि बिना संघर्ष <coughs> कोई महान नहीं होता और बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होता। <coughs> भाई साहब आज शायरी पढ़ते पढ़ते <coughs> खांसी आ गई, कोई बात नहीं जी, लेकिन फिर भी आपके लिए मोटिवेशनल मोटिवेशन जो हमारा कोड है वो तो बिल्कुल बोला जाएगा। एक सेकंड। हाँ साथियों, कि बिना संघर्ष कोई महान नहीं होता और बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होता, और जब तक नहीं लगती हथौड़े की चोट तब तक कोई पत्थर भी लोगों के लिए भगवान नहीं होता। तो चलिए लेट्स स्टार्ट this session मेरे प्यारे मित्रों। पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये है, फटाफट इसका आंसर बताएंगे और आप सभी लोग अपने सभी साथियों के साथ सेशन को लगातार जो हमारा एक घंटा ये सेशन चलने वाला है उसमें अंत तक बने रहेंगे, क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस यहाँ पर और उनका एक्सप्लेनेशन मैं आपको कराने वाला हूं। गुड आफ्टरनून आप सभी लोगों को। उजाला, साजिया, परवीन, उमा पांडे, ज्योति, प्रियंका, अनु, स्नेहा, संध्या, सभी का बहुत बहुत स्वागत है जी। ठीक है ना, ठीक है ना। चलिए पहला सवाल, इनमें से कौन सी साथी आपकी सदिश नहीं है, वेक्टर क्वांटिटी आपकी नहीं है, एक बार मुझे बताएंगे। Which of the following is not a vector quantity? आप लोग बताएंगे साथी आपका सदिश राशि नहीं है, सदिश राशि नहीं है। यहां पर आप लोग बताएंगे कि वेक्टर क्वांटिटी जो है वो आपकी यहां पर नहीं है जी। चलिए वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, वेक्टर क्वांटिटी का मतलब क्या होगा साथी? वेक्टर क्वांटिटी का मतलब क्या होगा भाई? वेक्टर का मतलब क्या होता है, नोट डाउन कीजिएगा। जहां पर क्या हो, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों साथ साथ पे हो। याद रखिएगा, डायरेक्शन, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों ही चीजें हो। डायरेक्ट, एक तरीके से डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड आप कह सकते हैं दोनों ही चीजें हो। डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड आपकी दोनों ही चीजें हो, उसे बेसिकली वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं, सदिश राशि कहते हैं। सर कैसे समझे सदिश और अदिश को, मैं आपको फंडा बताता हूं। सपोज दैट मैंने आपसे कहा कि डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों ही चीजें अगर हैं तो वेक्टर है, और स्केलर की अगर हम बात करते हैं, स्केलर की, तो स्केलर में केवल और केवल क्या होगा भाई आपका, केवल मैग्नीट्यूड होगा, मैग्नीट्यूड होगा, यहां पर आपका डायरेक्शन नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कहा एक बात बताओ, दो चीजें बताओ, अभी टाइम क्या हो रहा है और तुम्हारा वेट क्या है, मुझे एक बार बता दो फटाफट, है ना।
लड़कियां वेट कम करके बताएंगी, लड़के वेट बढ़ा के बताएंगे, लेकिन बताइए, मैंने दो चीजें तुमसे पूछी हैं। एक बात बता दो, कमेंट बॉक्स में लिख दो समय क्या हो रहा है, और ये लिख दो साथ ही आपका भाई साहब कितना तुम्हारा वेट है। मैं बहुत अच्छे से चीजों को यहां पर आपका क्लियर कर देता हूं। तो कहा गया है आपका वेक्टर नहीं है, वेक्टर नहीं है, डी आंसर आ रहा है आपका, वेट आपका वेक्टर नहीं है सर। और मैंने आपसे जो पूछा हुआ है कि एक बार मुझे बता दो आपका वेट क्या है और टाइम क्या हो रहा है, एक बार फटाफट, लेकिन तुम नहीं बताओगे, है ना, तुम नहीं बताओगे तो मैं तुम्हें यहां पर बताता हूं। देखिए टाइम कितना हो रहा है यहां पर, मान लीजिए अभी हमने कहा कि साथी 12 बज रहे हैं, या फिर आप कह रहे हैं बारह बज के आपका 10 मिनट हो रहे हैं मान लीजिए, है ना, या हमने कहा बारह बज के आपका 5 मिनट हो रहे हैं भाई। तो सर बारह बज के पाँच मिनट जब मैंने आपको टाइम बताया, जब मैंने आपको टाइम बताया कि बारह बज के पाँच मिनट हो रहे हैं तो ठीक है भाई। इसके बाद मैंने कहा वेट यार 35 केजी है, तो यहां कहीं भी मैंने डायरेक्शन का यूज किया, डायरेक्शन का यूज किया कि भाई साहब बारह बज के पांच मिनट ईस्ट में, वेस्ट में, नॉर्थ में, साउथ में नहीं किया। इसी प्रकार मैंने आपका जब मैंने वेट बताया, मैं आपने से, आप, मैंने आपसे पूछा वेट बताओ 35 केजी, बात खत्म, मैं भी समझ गया, आपने भी बोल दिया। क्या आप इसमें डायरेक्शन लगाएंगे, मेरा वेट 35 केजी ईस्ट में है, वेस्ट में है, नॉर्थ में है, साउथ में है, कभी ऐसा होता है? तो नहीं। तो ऐसी क्वांटिटीज जिनको एक तरीके से एक्सप्लेन करते टाइम हम बिना डायरेक्शन के उनको एक्सप्लेन कर पाए, वो होती है कौन सी साथी हमारी स्केलर। केवल मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड का मतलब होता है जैसे बारह बज के पांच मिनट तो उसका मैग्नीट्यूड है, 35 केजी तो इसका मैग्नीट्यूड है, क्वांटिटी है, है ना, 35 केजी तो ये मैग्नीट्यूड है। अगर इसके साथ आपका क्या लग जाए, डायरेक्शन लग जाए, पांच किलोमीटर, पांच किलोमीटर पर आवर, पर आवर की स्पीड से क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है, क्या कर रहा है जी आपका एक तरीके से पांच किलोमीटर पर आवर इसका क्या है भाई साहब हमारा वेलोसिटी है। अब पांच किलोमीटर पर आवर वेलोसिटी से वो जा रहा है, मान लीजिए पांच किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी से मैं जा रहा हूं, पांच किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी से मैं जा रहा हूं, तो जाऊंगा तो किसी न किसी डायरेक्शन की तरफ जाऊंगा, और जिस स्पीड से जाऊंगा वो मेरा क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा, और साथ ही किसी न किसी डायरेक्शन की तरफ मैं जाऊंगा। मैंने कहा कि भाई साहब पांच न्यूटन क्या लगाया गया, आपका फोर्स लगाया गया, पांच न्यूटन फोर्स लगाया गया, तो भाई साहब पांच न्यूटन फोर्स लगाएंगे, एक ऑब्जेक्ट पे लगाएंगे, एक ऑब्जेक्ट जिसका मास आपका फाइव के जी है, और उस पर हमने क्या लगाया साथी आपका फाइव न्यूटन का क्या लगाया, आपका फोर्स लगाया। तो बेसिकली याद रखिएगा ये जो आपका ऑब्जेक्ट है जिसका मास फाइव के जी है, ये ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का कोई डायरेक्शन नहीं है, ऑब्जेक्ट का कोई डायरेक्शन नहीं है कि इसका फाइव के जी मास ईस्ट में, वेस्ट में, नॉर्थ में, साउथ में, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जो आपका फाइव के जी है वो क्या हो जाएगा आपका वेट, और ये क्या होगा साथी आपका स्केलर हो जाएगा। लेकिन उस पर लगने वाला जो क्या है फोर्स है, तो फोर्स में जो पांच न्यूटन है वो उसका मैग्नीट्यूड हो गया, परिमाण हो गया। और साथ ही फोर्स लगाओगे तो किसी डायरेक्शन में लगाओगे।
तो ये क्या हो गया, डायरेक्शन भी है, तो डायरेक्शन के साथ फोर्स लगता है तो फोर्स क्या हो जाएगा, वेक्टर हो जाएगा। दिशा और परिमाण दोनों होता है तो उसे कहते हैं सदिश, दिशा और साथ ही साथ परिमाण। तो देखो आप लोग ना रटने के बजाय ये समझने की कोशिश करो, क्या इसमें डायरेक्शन लगेगा, क्या टाइम के साथ डायरेक्शन की जरूरत है, क्या आपके वेट के साथ डायरेक्शन की जरूरत है, अगर नहीं है तो फिर स्केलर बता दो, अगर है तो आप लोग क्या बता दो साथी, वेक्टर बता दो। मुझे बताइए भाई, समझ में आ गया कि नहीं आ गया भाई साहब, है ना, कोई दिक्कत परेशानी? तो इस तरह से। बाकी वेलोसिटी, वो पांच किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी से जा रहा है तो किसी न किसी डायरेक्शन की तरफ। डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट पहले यहां पे था, अब यहां हो गया, तो एक डायरेक्शन की तरफ क्या हुआ है आपका, डिस्प्लेस हुआ है, तो एक मीटर डिस्प्लेस हुआ है, ये ये क्या हो गया, मैग्नीट्यूड या परिमाण हो गया, और किसी न किसी डायरेक्शन में डिस्प्लेस हुआ होगा। संवेग का मतलब क्या होता है साथी आपका, याद रखिएगा आप सभी लोग, संवेग मतलब आप कह सकते हैं मोमेंटम हो जाएगा, द्रव्यमान और वेग का आपका गुणनफल होता है, द्रव्यमान गुणित याद रखिएगा आप सभी लोग वेग हो जाएगा, mass into velocity, mass into क्या होगा हमारा, वेलोसिटी होगा, मास इंटू वेलोसिटी होगा, तो ये क्या होगा हमारा मोमेंटम हो जाएगा। जब मास में वेलोसिटी का इंटू कर दोगे कि कोई आपका फाइव केजी का ऑब्जेक्ट है उस पर याद रखिएगा आप सभी लोग वो वो बेसिकली याद रखिएगा, मान लीजिए मैंने कहा कि कोई फाइव केजी का आपका ऑब्जेक्ट है, फाइव केजी का आपका ऑब्जेक्ट है, वो याद रखिएगा फाइव किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, एक तरीके से फाइव किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी से आपका क्या कर रहा है, एक तरीके से गति कर रहा है, इसका मोमेंटम बताइए, तो इंटू होके आपका मोमेंटम निकल आएगा यहाँ पर। तो इस तरह से भी चीजें यहाँ पर आपको देखनी है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, है ना। चलिए, आकाश में उड़ते पक्षी में क्या होती है भाई साहब आपकी, speed power, position power, neither motion और नॉर पोजीशन, या फिर आप लिख सकते हैं बेसिकली याद रखिएगा गति और स्थिति दोनों, काइनेटिक और पोटेंशियल दोनों हो जाएगी। क्या होगी भाई, एक में पूछा गया है आपका गति शक्ति जिसे कहते हैं, क्या बेसिकली याद रखिएगा क्या हो जाएगा, मतलब एक तरीके से कोई चीज अगर गति कर रही है ना, गतिज ऊर्जा है ना, काइनेटिक एनर्जी, फिर इसके बाद स्थितिज ऊर्जा, तो ये क्या हो जाएगा भाई आपका काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा। क्या काइनेटिक है, क्या पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा आपका, स्थितिज ऊर्जा हो जाएगा साथी आपका, या फिर नाइदर, नाइदर और नॉर वाला केस हो जाएगा, या बोथ हो जाएगा, या बोथ हो जाएगा। बोथ याद रखिएगा आप सभी लोग, बोथ काइनेटिक प्लस याद रखिएगा आप सभी लोग potential energy, both kinetic energy and आपका पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा। उड़ता हुआ क्या है साथी आपका, बेसिकली याद रखिएगा आपका पक्षी है। बताइए जी, पक्षी एक उड़ रहा है। <clears throat> सर जूलॉजी कब पढ़ाएंगे? सुबह चल रहा है जी जूलॉजी, सुबह चल रहा है आपका जूलॉजी, मैं आपको बता दूं सात बजे से लेकर नौ बजे तक सुबह आओ ना भाई उस क्लास में।
जूलॉजी पढ़ाते हैं सुबह तो पूछते हो केमिस्ट्री फिजिक्स कब होगा, और केमिस्ट्री फिजिक्स पढ़ाते हैं तो पूछते हो जूलॉजी कब होगा, है ना जी। यही खेला चल रहा है और इस बीच इन दोनों खेलों के बीच में हम पढ़ नहीं पा रहे, बस पूछने पुछाने में समय चला जा रहा है। तुम तो बिल्कुल केजी के बच्चे हो ना कि तुम्हें अभी यूट्यूब चलाना नहीं आया हुआ है, तुम्हें चैनल पर क्लास पता करनी नहीं आई हुई है, तुम्हें डेली के इवेंट नहीं दिखाई देते हैं, है ना, ओपन करके अंदर की क्लास नहीं देख पाते हो। पहली बार जीवन में मोबाइल मिला हुआ है, है ना, तो भाई साहब अभी बाप अभी ऐसे मत सीखो। अगर तुम इतने अनजान हो तो अभी ऐसे नहीं सीखते हैं। पहले मोबाइल में मैं तुम्हें सिम डालना सिखाता हूँ, फिर कैसे उसमें नेटवर्क आते हैं वो बताता हूँ। एक दिन हम सीखेंगे डाटा कैसे चालू होता है, अब डाटा चालू होता है तो क्या यूट्यूब होता है, फिर वहाँ क्या सर्च करना है, ऐसे करके एक महीने का समय लगेगा तुम्हें ये सब बताने में मुझे, है ना। वैसे तो भाई साहब कोई भी चीज़ नया सॉन्ग आता है तो कहीं ना कहीं से साइड में कोई नई मूवी आ जाती है, कोई नया क्या आ जाता है एक तरीके से, आ, अगर कोई वेब सीरीज आ जाती है तो पता नहीं कहाँ अनजान लिंक से तुम साथी वो डाउनलोड कर लाते हो, अपने दोस्तों में बांट देते हो। हमारी क्लास के लिए तुम्हें टाइम पूछना पड़ता है, तुम्हें पूछना पड़ता है कि जूलॉजी कब चल रही है ना, इतने मासूम बन जाते हो। भाई चैनल पे जाओ देखो, और मैं चिल्ला चिल्ला के तुम्हें बता रहा हूं, सुबह सात बजे से नौ बजे तक चल रही है जूलॉजी की क्लास, बारह बजे से एक तुम्हारे लिए ये क्लास लेकर आता हूं, है ना। लेकिन हमें तो भाई साहब ये है कि नन्हे मुन्ने बच्चे जैसे रोज बताते रहो, हम सुनते जाएंगे, पढ़ेंगे नहीं, बस सुनते जाएंगे, है ना। हाँ बिल्कुल। तो यहां पर याद रखिएगा दोनों एनर्जी उसके अंदर आपकी रहने वाली है पक्षी में। चलिए आगे चलते हैं। जड़त्व का नियम सर्वप्रथम किसने दिया था? Who first gave the law of inertia? Law of motion नहीं पूछ रहा है, लॉ ऑफ इनर्शिया पूछ रहा है, तो थोड़ा सा ध्यान देना, इनर्शिया। अच्छा, इनर्शिया का मतलब क्या होता है साथी? एक तरीके से इनर्शिया का मतलब होता है अपने इनिशियल स्टेज को याद रखिएगा आपका बनाए रखना, maintain, maintain the initial stage, मतलब आप लिख सकते हैं प्रारंभिक अवस्था, प्रारंभिक अवस्था को याद रखिएगा बनाए रखना, प्रारंभिक अवस्था को बनाए रखना, मतलब इनिशियल याद रखिएगा स्टेट को आपका बनाए रखना। ये क्या कहलाता है भाई आपका? इनिशियल स्टेट को बनाए रखना, ये बेसिकली याद रखिएगा लॉ ऑफ इनर्शिया है। अगर मैं बात करूं सर इनिशियल स्टेज, अगर कोई चीज आपकी क्या है रुकी हुई है, कोई चीज अगर स्थिर अवस्था में है तो वो स्थिर अवस्था में ही रहेगी साथी। और अगर कोई ऑब्जेक्ट गतिशील अवस्था में है, याद रखिएगा अगर वो मोशन कर रहा है, है ना। अगर कोई याद रखिएगा एक तरीके से आप कह सकते हैं रेस्ट के आपके स्टेट में है तो रेस्ट के स्टेट में रहेगा। अगर कोई याद रखिएगा मोशन कर रहा है तो भाई वो लगातार मोशन करता रहेगा जब तक दोनों में एक एक्सटर्नल फोर्स काम ना करे। मतलब रुकी हुई चीज में एक्सटर्नल फोर्स लगेगा तो वो चलने लगेगी, चलती हुई चीज में एक्सटर्नल फोर्स लगेगा तो वो रुक जाएगी। गाड़ी को चलाने के लिए भी आपका एक्सटर्नल फोर्स चाहिए आपका, और उसे रोकने के लिए भी चाहिए। तो कोई भी चीज तब तक याद रखिएगा आप सभी लोग अपनी स्थिति को नहीं बदलती है जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल आपका फोर्स ना लगाया जाए। तो बेसिकली जड़त्व का नियम क्या होता है, अपनी प्रारंभिक स्थिति को बनाए रखना। वो अगर रेस्ट के स्टेज में है तो वैसी ही रहेगी, अगर मोशन कर रही है तो मोशन करती रहेगी। इस बारे में किसने बताया जी, बी आंसर आ रहा है यहां पर, न्यूटन ने बताया। लेकिन सारे के सारे आंसर आपके गलत हो जाते हैं क्योंकि मैं कह रहा हूं ये आपके गैलीलियो ने बताया, इसीलिए सवाल रखा भी हुआ था कि भाई साहब देख लेते हैं तुम कितना सही आंसर बताते हो। गैलीलियो साहब ने दिया था ये नियम। मैं आपको बताना चाहूंगा, आपने न्यूटन के आपके बेसिकली याद रखिएगा आपका न्यूटन, न्यूटन का जो आपने फर्स्ट लॉ आपने सुना होगा, न्यूटन से याद रखिएगा आप सभी लोग फर्स्ट लॉ, न्यूटन्स आपका फर्स्ट लॉ आपने सुना होगा। तो जो न्यूटन का आपका क्या है साथी, बेसिकली आपका फर्स्ट लॉ है आपका, वो कहता है, उसे ही कहते हैं हम सभी लोग गैलीलियो, गैलीलियोस रूल कहते हैं, उसे गैलीलियो का नियम भी कहते हैं। उसे क्या कहते हैं साथी हम सभी लोग, गैलीलियो का नियम, गैलीलियो का क्या कहते हैं साथी हम सभी लोग, उसे नियम कहते हैं, गैलीलियो का उसे नियम कहते हैं। और उसे ही क्या कहते हैं भाई साहब आपका law of inertia, law of inertia कहते हैं। लॉ ऑफ याद रखिएगा इनर्शिया कहते हैं साथी, जड़त्व का नियम भी कहते हैं, आप सभी को आपको पता होना चाहिए। तो ये गैलीलियो साहब का ही क्या था बेसिकली आपका नियम था। अगर हम न्यूटन की बात करते हैं तो यहां बेसिकली याद रखिएगा तीन रूल निकल के आते हैं, फर्स्ट, सेकेंड और साथ ही आपका थर्ड, तीन रूल यहां पर निकल के आते हैं। और तीन रूलों की अगर हम बात करें तो फर्स्ट वाला तो हमारा यही हो गया भाई साहब गैलीलियो का या आपका लॉ ऑफ इनर्शिया हो गया। सेकंड वाला जो आपका रूल है इससे पता चलता है F is equal to M A, F is equal to M into A, मतलब बल क्या, बल का जो व्यंजक है याद रखिएगा, बल का व्यंजक यहां से हमें पता चलता है। मतलब बेसिकली याद रखिएगा आप सभी लोग इक्वेशन ऑफ फोर्स यहां से हमें पता चल जाती है, है ना। तो याद रखिएगा इक्वेशन ऑफ फोर्स की जो हमारा फोर्स है उसका क्या है साथी, एक तरीके से आपका इक्वेशन क्या है, F is equal to M A, मतलब force is equal to mass into acceleration हो जाएगा। F क्या है साथी हमारा यहां पर फोर्स है, force into mass, mass into क्या होगा हमारा एक्सलरेशन, एक्सलेरारेशन, एक्सलेरालेशन, तो क्या हो जाएगा, एक्सलरेशन हो जाएगा। अब आपका जो थर्ड रूल है वो बेसिकली उसे कहते हैं क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, एक्शन रिएक्शन। नोट डाउन करना भाई साहब, एक्शन रिएक्शन इसे कहेंगे भाई साहब आपका action reaction, reaction, action reaction का आपका एक तरीके से रूल कहेंगे। और बेसिकली याद रखना है जो रॉकेट है, जो रॉकेट है बेसिकली याद रखना है, रॉकेट याद रखना है इसी सिद्धांत पर आपका कार्य करता है। रॉकेट याद रखिएगा आप सभी लोग, थर्ड याद रखिएगा आप सभी लोग, रॉकेट थर्ड लॉ पर ही काम करता है। इसे कहते हैं संवेग संरक्षण, संवेग संरक्षण का नियम, वो भी कौन सा, रेखीय संवेग संरक्षण, रेखीय संवेग संरक्षण का याद रखिएगा, लीनियर, लीनियर याद रखिएगा आप सभी लोग, conservation on momentum, linear conservation on momentum याद रखिएगा, रेखीय संवेग संरक्षण का नियम लीनियर जो होगा आपका कंजर्वेशन ऑन मोमेंटम हो जाएगा। आप सभी को यहां पर समझना है, ये आपका बेसिकली न्यूटन के आपके तीन रूल हो जाएंगे। पहला गैलीलियो या आप कह सकते हैं इनर्शिया, दूसरा F is equal to M A, और थर्ड वाला है आपका रॉकेट। बेसिकली याद रखिएगा जो, अ, लॉन्च किया जाता है तो इसी आपके रूल पर क्या है बेसिकली आपका बेस्ड है। एकदम बढ़िया तरीके से आपको समझना है, ठीक है जी। आगे चल लेते हैं भैया। आपका आइंस्टीन ने आपका E is equal to M C square दिया हुआ था और इसके अंतर्गत यह बताया जाता है कि एनर्जी ना तो एक तरीके से आपकी कहीं से हम डेवलप कर सकते हैं और ना तो उसे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, केवल उसका फॉर्म चेंज कर सकते हैं एनर्जी का, है ना। एनर्जी का केवल फॉर्म चेंज किया जा सकता है। और उन्होंने कहा था जो एनर्जी है याद रखिएगा, इस आप कह सकते हैं कि इस यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में वो क्या है एक तरीके से वो फिक्स है, वो नियत है, है ना। वो क्या है आपकी फिक्स है एक तरीके से, बस वो अपना फॉर्म चेंज करती है, ना तो उसका कहीं से ओरिजिन होता है और ना तो वो कहीं डिस्ट्रॉय होती है, वो केवल अपने फॉर्म को चेंज करती है। और हमें लगता है कि कहीं नई एनर्जी बन गई और कहीं एनर्जी आपकी डिस्ट्रॉय हो गई। जैसे आपने मान लीजिए लकड़ी से आपने कोयला बनाया, कोयले को जलाया, तो केवल और केवल जलाने से एनर्जी निकली कोयले से, तो केवल एनर्जी का जो है फॉर्म चेंज हुआ है, जो क्वांटिटी है वो आपकी बढ़ी है ना घटी है भाई साहब, ये आपको थोड़ा सा समझना है। और ज्यादा से ज्यादा सेशन को शेयर करेंगे जी अपने सभी साथियों के साथ जी। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं यहाँ पर। बताइए जी आपके न्यूटन की गति का प्रथम नियम किसकी परिभाषा मिलती है? Whose definition comes from Newton's first law of motion? बताइए किससे मिलती है आपका? फर्स्ट लॉ से। फर्स्ट लॉ से किसकी मिलती है? हमने कहा हुआ है कि कोई अगर रेस्ट के स्टेज, स्टेट में है तो वो वैसी ही रहेगी, और कोई अगर मोशन कर रही तो वो मोशन करती रहेगी जब तक इस पे कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाया जाए। तो इस तरीके से फोर्स के बारे में बताया गया कि फोर्स किसी भी याद रखिएगा ऑब्जेक्ट की एक तरीके से इनिशियल आपके स्टेज में एक तरीके से चेंज कर सकता है। तो कहीं ना कहीं पूरी बातचीत किसकी हो रही है भाई? आपके फोर्स की हो रही है, बल की हो रही है। आंसर हो जाएगा। दो अलग अलग चीजें हैं।
कहा गया फर्स्ट लॉ में आपका बेसिकली किसकी डेफिनेशन मिलती है और डेफिनेशन के बाद जो उसका बेसिकली इक्वेशन मिलती है वो सेकंड से मिलती है। तो न्यूटन का आपका जो फर्स्ट एक तरीके से लॉ है वो केवल देता है डेफिनेशन, सेकंड लॉ देता है इक्वेशन। तो एक तरीके से पहला क्या हो जाएगा डेफिनेशन, दूसरा हो जाएगा इक्वेशन। बहुत अच्छे से आपको समझना है डेफिनेशन और इक्वेशन में एक तरीके से डिफरेंस। मास का मतलब क्या होता है भाई आपका, द्रव्यमान का मतलब होता है अमाउंट ऑफ मैटर। अमाउंट याद रखिएगा आप सभी लोग ऑफ मैटर, अमाउंट ऑफ आपका मैटर। एक तरीके से आप कह सकते हो कि किसी भी ऑब्जेक्ट में, किसी भी ऑब्जेक्ट में आपका कितना मैटर है, कितने मात्रा, मात्रा में आपके पदार्थ की मात्रा है, कितनी याद रखना है पदार्थ की, याद रखिएगा आप सभी लोग मात्रा है। और पदार्थ की मात्रा को हम सभी लोग मोल से रिप्रेजेंट करते हैं जी। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? मोल से। तो आपके शरीर में कितना ब्लड है, कितनी बोन्स हैं, कितना मसल्स हैं, कितना एक तरीके से आपके ऑर्गन्स हैं, वो सारा का सारा आपका क्या है, मास है, आपका द्रव्यमान है, जो याद रखिएगा कभी चेंज नहीं होता, अनचेंज्ड रहता है ये, अनचेंज्ड। लेकिन वेट जो होता है वो आपका चेंज होता जाता है। तो आप अगर आप अर्थ से आप पृथ्वी में चले जाएं और अर्थ से आप मान लीजिए मून में चले जाएं, मून से आप चले जाएं सैटर्न में, तो आपका जो मास है वो कांस्टेंट रहेगा, घटेगा और बढ़ेगा बिल्कुल नहीं। ये आपको समझना है। जूलॉजी की क्लास दिखा दीजिए, मुझे नहीं मिलती है प्लीज सर। साजिया परवीन जी, बिल्कुल मैं आपको बता देता हूं भाई साहब। पहले यहां पर देख लो, एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है, चेंज इन वेलोसिटी। याद रखिएगा change in velocity, change in velocity याद रखिएगा आप सभी लोग, वेग में परिवर्तन की दर, वेग में परिवर्तन, वेग में याद रखिएगा आप सभी लोग परिवर्तन की जो क्या होती है साथी आपकी दर होती है, वेग में परिवर्तन की जो दर होती है, चेंज इन वेलोसिटी है ना, rate of change in, rate of, rate of change in velocity. तो basically rate of change in velocity, तो वेलोसिटी में जो क्या होता है साथी आपका चेंज होता है, वेग में जो क्या होता है आपका एक तरीके से परिवर्तन होता है, वो एक्सेलरेशन कहलाता है। मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से इसे हम समझेंगे, मीटर पर सेकेंड का क्या होगा, स्क्वायर हो जाएगा। सर मीटर पर सेकेंड क्यों होगा, क्योंकि ध्यान देना है वेलोसिटी का कितना होगा भाई आपका, वेग का कितना होगा, वेलोसिटी का, मेरी बात समझना, वेलोसिटी का कितना होगा भाई आपका मीटर पर सेकेंड। मीटर पर सेकेंड किसका होगा, वेलोसिटी का। तो वेलोसिटी का अकेला क्या होगा, मीटर पर सेकेंड। लेकिन यहां पर लिखा है वेग में परिवर्तन की दर, rate of change in velocity. तो जब चेंज इन वेलोसिटी होगा तो जो वेलोसिटी में चेंज होगा वो टाइम के साथ में होगा। तो एक और एस ले लेंगे हम टाइम वाला, और जब ये एस ऊपर जाएगा तो एस का क्या बना देगा, स्क्वायर बना देगा। तो यहां पर metre per second square acceleration का आ जाएगा। इस बात को समझना है क्यों आया भाई साहब एस का स्क्वायर, because sir velocity का तो मीटर पर सेकेंड होता है, लेकिन मेरे भाई थोड़ा ध्यान देना है कि बिल्कुल वेलोसिटी का आपका क्या होता है, मीटर पर सेकंड होता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने कहा है एक्सेलरेशन वेलोसिटी नहीं है, वेलोसिटी में जब होता है चेंज तो उसे एक्सेलरेशन कहते हैं। तो वेलोसिटी अलग है और उसमें चेंज आएगा। अब चेंज कैसे आएगा, टाइम के साथ आएगा, तो टाइम के लिए एक और एस लगा दो, तो जब ऊपर जाएगा साथी है तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा, तो एक्सेलरेशन का ये हो जाएगा। और वेलोसिटी का, और वेलोसिटी का कितना हो जाएगा मेरे प्यारे मित्र, वेलोसिटी का कितना हो जाएगा जी आपका, वेलोसिटी का हो जाएगा आपका मीटर पर सेकंड हो जाएगा। ठीक है जी, मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है आपकी? तो m upon S upon S, तो ये एस ऊपर जाएगा, एस का स्क्वायर बनाएगा, ये हो जाएगा आपके एक्सेलरेशन का। <clears throat> क्लियर है जी, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं ना? ठीक है, चलो भाई अगला सवाल, ग्रहों की चाल से संबंधित नियम किसने दिए थे? Who gave the rule related to the momentum of planets? Planets के मोमेंटम से रिलेटेड रूल आपके किसने दिए थे? कैपलर, आइंस्टीन, बर्नौली या हमारे फेराडे साहब ने? किसने दिए थे? फेराडे ने तो विद्युत चुंबकीय नियम दिए थे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक आपके इफेक्ट्स, वैद्युत चुंबकीय, वैद्युत चुंबकीय प्रभाव से संबंधित जो बातें थी वो किसने बताई थी साथी आपका? बेसिकली फैराडे ने बताई थी। और ग्रहों से संबंधित नियम किसने दिए थे? सी ने दिए थे भाई, बर्नौली ने दिए थे, अरे भाई कैपलर ने दिए थे। आंसर हमारा ए हो जाएगा, कैपलर साहब ने दिए थे। किसने दिए थे जी? कैपलर ने। अच्छा, आइंस्टीन की अगर हम बात करें तो बात है 1924 आपके 25 की, तो जो आपके आइंस्टीन थे, आइंस्टीन थे साथी, उन्होंने, याद रखिएगा आइंस्टीन और याद रखिएगा सत्येंद्र नाथ बोस ने मिलकर, दो साइंटिस्ट थे आइंस्टीन और आपके सत्येंद्र नाथ बोस, इन दोनों ने मिलकर एक आप कह सकते हैं बीईसी, बीईसी बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, याद रखिएगा फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर की खोज कर दी थी, फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर की डिस्कवरी कर दी थी, मतलब पदार्थ की एक तरीके से पांचवी अवस्था की खोज कर दी थी। फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर, जैसे आपने देखा होगा आपका ठोस होगा, मतलब जिसे कहते हैं सॉलिड, इसके बाद हमारा क्या होगा भाई आपका द्रव होगा, फिर हमारा गैस होगा, लिक्विड और गैस हो जाएगा जी आपका, लिक्विड हो जाएगा जी हमारा, गैस हो जाएगा, और गैस के बाद हमारा बेसिकली प्लाज्मा है, गैस के बाद हमारा क्या है आपका प्लाज्मा है। तो जब हम बात करते हैं आपके फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर की, तो हमारा प्लाज्मा है, ऊपर के तीन तो आपको पता है, फोर्थ नंबर का प्लाज्मा है, फिफ्थ नंबर का क्या है साथी आपका बीसी है, फिफ्थ नंबर का आपका क्या है भाई?
तो यहाँ पर बेसिकली याद रखिएगा आपका क्या हो जाएगा, फिफ्थ स्टेट और आप, आपका मैटर हो जाएगा। और फिफ्थ स्टेट ऑफ जो मैटर होता है वो बेसिकली याद रखिएगा, आपको मैं बता दूं ये super colded, super colded form होता है, सुपर कोल्डेड फॉर्म होता है, आप कह सकते हैं अतिशीतित अवस्था होती है पदार्थ की, पदार्थ की अतिशीतित क्या होती है हमारी अवस्था होती है, पदार्थ की अतिशीतित अवस्था होती है, पदार्थ की बहुत ज्यादा ठंडी अवस्था होती है, मतलब छोटा मोटा ठंडा नहीं भाई, minus two seventy three point one five degree Celsius या इसे कहते हैं जीरो डिग्री केल्विन। तो ये बेसिकली याद रखिएगा इतना ठंडा होगा, माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस या जीरो डिग्री केल्विन, इतना ज़्यादा कम टेम्परेचर होगा बीईसी आप कह सकते हैं अवस्था का। Minus two seven three three point one five degree Celsius या जीरो डिग्री केल्विन, ये क्या होता है भाई आपका, इतना कम क्या होता है बेसिकली आपका टेम्परेचर होता है। किस चीज़ का टेम्परेचर होता है साथी आपके, इस बीईसी आपके फॉर्म का टेम्परेचर होता है। जैसे अगर मैं बोलूं प्लाज्मा का आपका टेम्परेचर, तो इसका होता है भाई ten to the power seven kelvin. ये बहुत ज़्यादा आपका गर्म है, तुम्हें हल्के में लग रहा होगा ten to the power seven seven kelvin, seven kelvin, ये भैया सूर्य का तापमान है। मतलब जो हमारे तारे होते हैं ना, स्टार्स, जैसे सूर्य भी एक तारा है, तो स्टार्स के अंदर इतना टेम्परेचर होता है, है ना। तुम्हें लग रहा हो इतना सा, भाई साहब मतलब ये इससे टेम्परेचर के पास जाते जाते चीजें खत्म, एकदम मामला खत्म, है ना। आवाज नहीं आ रही है, अरे भाई साहब क्यों आवाज नहीं आ रही sir, there is no voice. आवाज बिल्कुल आ रही होगी यार, कैसी बात कर रहे हैं ज्योति सिंह जी, आवाज क्यों नहीं आ रही है भाई? पूरी जान लगा दी है मैंने, वॉइस बॉक्स से एकदम पूरी आवाज निकाल दी है भाई, है ना। वैक्यूम में तो हम है नहीं कि अंतरिक्ष में है, तो भाई साहब जो आपका एयर है वो एक जगह से दूसरी जगह आपकी नहीं जा पाएगी, है ना जी। आवाज बिल्कुल आ रही होगी भाई, है ना। कहीं आप लोग अंतरिक्ष में तो नहीं है, स्पेस में, या वैक्यूम मीडियम तो नहीं है, मेरी आवाज आप तक नहीं पहुंच पा रही है। आ रही है नहीं आ रही है भाई? अब तो आनी चाहिए, अब तो भाई साहब आनी चाहिए आवाज। किसी रॉकेट को पृथ्वी से पलायन करने के लिए कितनी गति दी जाती है? चलिए जी, क्लियर है वॉइस सर, बिल्कुल। एक बार देखिए यार, थोड़ा सा अपना जो मोबाइल है उसे थोड़ा सा रिफ्रेश करिए, दोबारा क्लास से जुड़ जाइए, बिल्कुल आवाज आ रही है। देखो तमाम साथियों तक आवाज पहुंच रही है। या तो मोबाइल में गड़बड़ी है या तो तुम वैक्यूम मीडियम में हो, निर्वात में हो, तो जो ध्वनि ऊर्जा है वो भाई साहब आपकी पहुंच नहीं पा रही है आप तक, है ना। कोई बात नहीं जी।
यहां पर बताइए भाई, अगर मान लीजिए किसी भी आपके ऑब्जेक्ट को, जैसे रॉकेट को अंतर हमें अर्थ से बाहर भेजना है, स्पेस में भेजना है, तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए, द मिनिमम एक तरीके से मिनिमम फोर्स, जो मिनिमम फोर्स होता है साथी किसी भी चीज को अर्थ के आपके एटमॉस्फेयर से बाहर करने के लिए, एस्केप करने के लिए, अर्थ को छोड़ने के लिए, स्पेस तक पहुंचने के लिए। तो जो आपने देखा होगा रॉकेट, वो शुरुआत में धीरे धीरे जाते हैं, लेकिन एक टाइम बाद वो ऐसा नहीं कि डायरेक्टली एस्केप वेलोसिटी को वो लोग पकड़ लेते हैं, स्टार्टिंग में धीरे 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 जाएंगे, लेकिन जब एक आप कह सकते हैं हाइट तक वो पहुंच जाएंगे तो उन्हें अपनी स्पीड कितनी करनी रहेगी, इन चार ऑप्शन में से उतनी करनी रहेगी ताकि वो अर्थ का आपका जो एक तरीके से एटमॉस्फेयर है उसे पार कर जाएं। कुछ लोग बी कह रहे हैं, कुछ लोग सी कह रहे हैं, यहां पर कुछ लोग बी कह रहे हैं, कुछ लोग हमारे सी कह रहे हैं, कुछ लोग हमारे सी कह रहे हैं। वाह जी वाह, यहां पर भाई साहब बी आंसर आ रहा है कि सर 11.2 किलोमीटर पर मिनट। वाह जी वाह, मतलब तुम ये चाहते हो कि नासा जो है वो रॉकेट लॉन्च करे और तुम्हारे घर की हाइट तक वो रॉकेट जाए और वहां से वो रॉकेट वापस नीचे आ जाए, क्योंकि तुम जो स्पीड दे रहे हो उसे 11.2 किलोमीटर पर मिनट, वो तो बहुत कम है लाला। मेरी बात समझ में आ रही है? इस स्पीड से तुम भेजोगे तो भैया रॉकेट जाएगा आंध्र प्रदेश से और गिरेगा मध्य प्रदेश में। समझ रहे हो मेरी बात ना? मतलब आंध्र प्रदेश से लॉन्च हुआ और आधे रास्ते तक वो पहुंचा, मतलब समझ लो कि तुम पतंग उड़ा रहे हो, तुम्हारी पतंग तक वो पहुंचा और वहीं से भाई वापस गिर गया। समझ रहे हो मेरी बात? उल्टा ही गिरा नीचे, इतनी कम स्पीड दोगे भाई साहब। जो स्पीड होनी चाहिए 11.2, याद रखिएगा आप सभी लोग, किलोमीटर एक सेकेंड में होनी चाहिए। समझ रहे हो ना नालायको, 11.2 किलोमीटर पर मिनट लगाएंगे भाई साहब एक मिनट में। ऐसे में तो भाई साहब रॉकेट पहुंच ही नहीं पाएगा। अच्छा हुआ तुम्हें इसरो में नहीं बैठाया गया भाई साहब मंगलयान के समय या चंद्रयान के समय, नहीं तो भाई साहब तुम तो क्या ही बताएं, तुम पहुंचने नहीं देते उस रॉकेट को ऊपर तक। 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ना कि मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। और ऑप्शन भी इसीलिए रखा गया था वहां पर। चलो जी, ये एस्केप वेलोसिटी है। अगर मैं आपसे कहूं स्मॉल जी क्या होगा, जैसे मान लीजिए आपका अर्थ है, ये मान लीजिए हमारी अर्थ है, अब इसमें स्मॉल जी क्या होगा मुझे बताओ, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हो जाएगा, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन गुरुत्वीय क्या होगा साथी हमारा त्वरण होगा, ये गुरुत्वीय त्वरण। अब हमने एक चीज देखी कि अर्थ से अगर कोई चीज ऊपर जा रही है तो वो होगी 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, जिसे एस्केप वेलोसिटी कहेंगे, इसे कहेंगे हमारा पलायन वेग। इसे क्या कहते हैं साथी, ये हमारा पलायन वेग है, जिसे कहते हैं एस्केप वेलोसिटी।
एस्केप वेलोसिटी। तो भाई साहब ये एस्केप वेलोसिटी है, लेकिन अगर हम बात करते हैं ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की, तो अब मान लो पृथ्वी की तरफ स्वतंत्र रूप से गिरता हुआ, हुआ कोई ऑब्जेक्ट आ रहा है, फ्रीली एक तरीके से अगर आपका क्या होता है गिरता हुआ कोई ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो अर्थ में जब वो आपका एटमॉस्फेयर में एंटर करेगा तो किस स्पीड से वो नीचे की तरफ आएगा, ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है। G is equal to 9.8 metre per second, ये होता है भाई 9.8 मीटर पर सेकेंड होता है, जिसे कहते हैं स्मॉल जी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कहेंगे भाई साहब, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कहेंगे आपका। आप सभी को समझना है। यहां से एक सवाल आता है कि बताओ जी का वैल्यू, जी की आपसे वैल्यू पूछ ली जाती है भाई साहब, जी की अलग अलग जगह पर आपका वैल्यू पूछ ली जाती है, जी का मान पूछ लिया जाता है कि भाई साहब तीन वैल्यू पूछी जाती है। इसका सबसे मैक्सिमम वैल्यू कहाँ होती है आपकी, इसकी वैल्यू आपकी मिनिमम कहाँ पर होती है, और इसकी वैल्यू आपकी जीरो कहाँ पर होती है। तो मेरी बात समझना, बहुत अच्छे कंसेप्ट से आपको बता देता हूं। देखो अगर मैं बात करूं ये आपकी अर्थ है, तो आप सभी को पता है अर्थ याद रखिएगा स्फेरिकल है, मतलब अंडाकार है, आपको समझना है अंडाकार है, चपटी है, थोड़ा सा चपटी है, तो कुछ इस तरीके से अर्थ है। अब आपको इस तरीके से अर्थ दिखाई दे रही होगी, तो आप एक चीज तो यहां पर समझ पा रहे होंगे, ये अर्थ है, देखो ऐसी है इलिप्टिकल टाइप की, मतलब थोड़ा सा ये वाला हिस्सा क्या है इसका अधिक चौड़ा है, ये वाला हिस्सा क्या है भाई आपका अधिक चौड़ा है, ये हिस्सा क्या है साथी आपका अधिक चौड़ा है, ये हिस्सा क्या है बेसिकली याद रखिएगा आपका अधिक चौड़ा है, ठीक है ना। ये हिस्सा क्या है साथी आपका एक तरीके से आपका अधिक एक तरीके से इसकी क्या है रेडियस है। ऊपर से नीचे जब आप आएंगे तो ये रेडियस क्या है थोड़ा सा कम है, ये रेडियस क्या है थोड़ा सा कम है। तो मैं कहना ये चाह रहा हूं साथी कि ये जो रेडियस है, ये वाली जो एक तरीके से रेडियस है क्या है आपकी कम है, और याद रखिएगा ये रेडियस ज्यादा है, ये रेडियस ज्यादा है। अब मेरी बात समझना, अगर हम बात करते हैं तो ये क्या हो जाता है हमारा पोल हो जाता है, ध्रुव हो जाता है। ये क्या है साथी हमारा पोल है, ये हमारा ध्रुव है, मेरी बात समझना, ये हमारा पोल है, ठीक है जी। दोनों तरफ क्या है आपके पोल, पोल है, नॉर्थ पोल और एक तरीके से आपका साउथ पोल है। ये क्या है इक्वेटर है, इक्वेटर है, भूमध्य रेखा है, भूमध्य याद रखिएगा आप सभी लोग रेखा है। अच्छा अब मेरी बात समझना कि अगर मैं, अगर मैं यहां पर रेडियस की बात करूं, रेडियस की अगर मैं बात करूं तो देखो यहां पर जैसे नीचे की तरफ आप रेडियस खींचोगे तो जैसे जैसे आप पोल्स की तरफ आओगे रेडियस कम होगी, आर का वैल्यू क्या होगा कम होगा, आर का वैल्यू कम होगा कि नहीं होगा बताओ। और सबसे छोटी रेडियस कहाँ होगी आपके पोल पे होगी। तो आर जो है यहां पर लिख लो, आर जो है वो मैक्स कहां पर होगी, सबसे ज्यादा कहां होगी आपके एक तरीके से इक्वेटर पे। और आर जो है वो मिनिमम कहां होगी हमारे पोल में, मिनिमम मतलब सबसे कम, अरे होगी कि नहीं होगी, ये आर है ना भाई, तो सबसे ज्यादा आर कहां है इक्वेटर में। जैसे जैसे पोल्स की तरफ जाओ, चाहे नीचे जाओ चाहे ऊपर जाओ, यहां भी चले जाओ पोल्स की तरफ, जैसे जैसे आप पोल्स की तरफ बढ़ोगे रेडियस कम होगी, ये देखो कम हो रही है, कम हो रही है, कम हो रही है, कम हो रही है, और सबसे छोटी रेडियस होगी आपके पोल पे। और रूल ये कहता है G is equal to G M M.
रूल ये कहता है कि G is equal to G M M upon R square, R square. अब यहां पर रिलेशन निकालो G और R के बीच का, तो वन बाय में आएगा, G is equal to one by R square आएगा। मतलब अगर G बढ़ेगा तो R कम होगा, G अगर ज्यादा है तो R क्या होगा, कम होगा। आपने देखा होगा ना कि G अगर ज्यादा है तो R क्या होगा, कम होगा, G अगर कम है तो R क्या होगा, ज्यादा होगा। ये रिलेशन निकलेगा कि नहीं निकलेगा बताओ जी? अरे यही रिलेशन निकलेगा सर, ये पहला रिलेशन, ये आपका दूसरा रिलेशन, क्योंकि ये क्या है भाई साहब, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है, विद क्रमानुपाती है। ये बढ़ेगा तो ये घटेगा और ये बढ़ रहा है तो ये घटेगा, हमेशा याद रखना। तो जी बढ़ेगा तो आर घटेगा, आर घटेगा, सॉरी जी घटेगा तो आर बढ़ेगा। आर अगर ज्यादा है तो जी कम है, आर ज्यादा है जी कम है, आर ज्यादा है जी कम है, आर ज्यादा होगा जी कम होगा। आर सबसे ज्यादा कहां है, इक्वेटर पे, तो जी वहां सबसे कम होगा, तो जी का मान क्या होगा, न्यूनतम हो जाएगा, न्यूनतम हो जाएगा, मिनिमम हो जाएगा। जी की वैल्यू मिनिमम कहां होगी, आपके इक्वेटर में हो जाएगी जी, ठीक है। सात से नौ वाली क्लास तनु मौर्य जी बिल्कुल हुई है, है ना। सर मेरा क्लास नहीं होता है, सर को बोलते हैं, बोलते हैं जोर देंगे नहीं जोड़ते। आ, वैदेही कुमारी जी आप मुझे बताइएगा कौन सी क्लास आपकी ऐड नहीं है, वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है ना। चलो अब देखो, आर जहां कम होगा, आर जहां कम होगा तो जी ज्यादा होगा, आर पोल पे कम है तो पोल पे याद रखना जी का मान क्या होगा, सर्वाधिक हो जाएगा, जी का मान आपका सर्वाधिक हो जाएगा, जी जो है वो क्या हो जाएगा, मैक्स हो जाएगा। तो जहां आर मिनिमम है वहां जी मैक्स है, और जहां आर मैक्स है वहां जी मिनिमम है। मतलब जी की वैल्यू सबसे कम कहां होगी साथी, आपके इक्वेटर पे, सबसे ज्यादा आपके पोल में होगी। और जीरो की बात करें तो बिल्कुल सेंटर पे अगर आप आ जाओ तो यहां पर जी बराबर कितना हो जाएगा, जीरो। लो भाई साहब, कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ये जी की वैल्यू से हमेशा सवाल आते हैं जी, जी की वैल्यू से हमेशा सवाल आते हैं। एक बार मुझे बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या नहीं हुआ भाई जी की वैल्यू वाला? आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए, तुल्यकाली उपग्रह का परिक्रमण काल कितना होता है जी, फटाफट बताएंगे आपका तुल्यकाली उपग्रह। तो बेसिकली ये बिल्कुल याद रखिएगा चौबीस घंटे होता है जी। कितना होता है आपका, ट्वेंटी फोर आवर्स होता है, same as earth, same as earth होता है। क्या होता है आपका, सेम एज अर्थ, है ना, सेम एज क्या होता है, अर्थ होता है। और छत्तीस सौ किलोमीटर की आपकी ऊंचाई पर बेसिकली याद रखिएगा इन्हें क्या किया जाता है आपका, सिचुएटेड किया जाता है, ठीक है जी। कोई दिक्कत परेशानी?
और इन्हें याद रखिएगा लगभग 3600 किलोमीटर की ऊंचाई में क्या किया जाता है, आपका सिचुएटेड किया जाता है। आप सभी को समझना है, है ना। जो तुल्यकाली उपग्रह होते हैं लगभग याद रखिएगा 3600 किलोमीटर की ऊंचाई पर क्या होते हैं, बेसिकली आपके रखे जाते हैं, सिचुएटेड होते हैं। अगला, एक वॉट घंटा बराबर कितना होता है? One watt hour is equal to, एक वॉट जो आपका आर होता है वो किसके बराबर होता है? 3.6 point six into ten to the power three joule, three point six into ten to the power six joule या थ्री सिक्सटी जूल या इनमें से कोई नहीं। बताइए कितना होगा? आप लोग मुझे फटाफट बता देंगे कितना हो जाएगा। जितने भी साथी हैं फटाफट बताएंगे जी। एक वॉट घंटा बराबर कितना होगा? सेवेंथ का हमारा यहां पर सी लगा रहे हैं, एट्थ पे हम पहुंच चुके हैं बच्चा जी, एट्थ पर पहुंच चुके हैं। एट्थ पर आंसर होगा 3.6 point six into ten to the power three joule. समझ गया मेरी बात ना? एक वॉट जो क्या होगा आपका घंटा। वॉट कभी भी याद रखिएगा किसे एक तरीके से रिप्रेजेंट करता है, शक्ति को रिप्रेजेंट करता है, पावर को रिप्रेजेंट करता है। किसे रिप्रेजेंट करता है? पावर को रिप्रेजेंट करता है, शक्ति को रिप्रेजेंट करता है। पॉइंट को नोट डाउन करिएगा आप सभी लोग, ठीक है जी। चलो जी अगला, व्यक्ति उस व्यक्ति का भार उस लिफ्ट में अधिक होगा जो, the load of the person will be greater in the lift which. बताइए कोई आदमी है उसका जो वेट होगा लिफ्ट में, किस लिफ्ट में ज्यादा होगा, मुझे बताएंगे। और सेशन को एक बारी बढ़िया तरीके से शेयर कर दो। ए आंसर आ रहा है भाई हमारे सोमनाथ का आंसर आ रहा है यहां पर ए। अच्छा पिछले का आंसर आप लोग दे रहे हैं, ये लिफ्ट वाला क्वेश्चन बताइए क्या होगा, लिफ्ट वाला क्वेश्चन बताइए क्या होगा, आसान सा प्रश्न है। चलिए चलिए।
चलो जी, यहां पर बेसिकली याद रखिएगा क्या होगा आंसर। व्यक्ति उस भार, व्यक्ति का भार उस लिफ्ट में अधिक होगा जो स्थिर वेग से ऊपर जा रही है, स्थिर वेग से नीचे आ रही है, ऊपर की ओर त्वरित होने वाली, नीचे ओर त्वरित होने वाली। तो बेसिकली आंसर क्या होगा यहाँ पर, एक्सेलरेटिंग अपवर्ड्स, मतलब ऊपर की ओर जो त्वरित हो रही उस भार में व्यक्ति का क्या होगा, उस याद रखिएगा आप सभी लोग लिफ्ट में व्यक्ति का भार क्या होगा आपका अधिक होगा, है ना। चलिए, यदि हम धावन सोडा की थोड़ी सी मात्रा लेते हैं और इसमें लगभग एक मिलीमीटर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलाते हैं तो हम देखेंगे if we take a small amount of washing soda and add about 1 milliliter of dilute hydrochloric acid to it, we will see. बताइए हम क्या ले रहे हैं साथी और उसमें क्या मिला रहे हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, क्या ले रहे हैं और उसमें क्या मिला रहे हैं। देखिए दो चीजें हैं, हमने यहां पर कहा हुआ है कि हम क्या लेते हैं साथी आपका धावन सोडा। अब सुनो, ऐसे सवाल जब भी आएंगे we will take a small amount of washing soda. अब आपको वॉशिंग सोडा का अगर फॉर्मूला नहीं पता है तो आप फिर यहां पर दिक्कत में आ जाएंगे। फिर उसमें हमें क्या मिलाना है, वन मिलीलीटर तनु हाइड्रोक्लोरिक एसिड, मतलब यहां पर one millimetre dilute hydrochloric acid मिलाना है। अगर हमें दोनों के फॉर्मूले वगैरह अगर नहीं पता है कि जो हमारे हाइड्रोक्लोरिक एसिड वगैरह होते हैं उसका फॉर्मूला क्या है, वॉशिंग सोडा जो होता है उसका फॉर्मूला क्या है, तो हम नहीं कर पाएंगे क्वेश्चन। लेकिन यहां हमारे बच्चे कह रहे हैं सर सी होगा, मैं इक्वेशन बता देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला मेरे प्यारे मित्र हमारा एन ए टू, यहां पर देखिए वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला हमारा एन ए टू क्या होता है भाई, सोडियम क्या होगा भाई, एक होता है सोडियम बाइकार्बोनेट, एक होता है सोडियम कार्बोनेट। तो बाई को हटा दो, जो सोडियम कार्बोनेट है वो क्या है, बेसिकली वॉशिंग है। सोडियम बाइकार्बोनेट की जब हम बात करते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट की बात करते हैं, तो सोडियम बाइकार्बोनेट क्या होगा जी, सोडियम बाइकार्बोनेट आपका वॉशिंग होगा। इसमें हमने क्या किया हुआ है, टू आपका एच सी एल मिला दिया हुआ है, एच सी एल मिला दिया हुआ है। अब रिएक्शन कर लीजिए सर, जब रिएक्शन करते हैं तो बेसिकली क्या होगा आपका, ये जो Na है, दो Na और यहां पर दो क्या है आपके क्लोरीन है, सबसे पहले निकलेंगे टू NaCl बनाकर, बिल्कुल ठीक है सर, बना लेने दो, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ओके जी। अब यहां पर CO2 था तो बेसिकली याद रखिएगा इससे एक ऑक्सीजन चला जाएगा हाइड्रोजन के पास, तो यहां पर टू एच टू ओ बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा।
बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा भाई? बिल्कुल बन जाएगा जी, बिल्कुल। सॉरी टू एच टू ओ नहीं, केवल एच टू ओ बन जाएगा, केवल एच टू ओ बन जाएगा। और लास्ट में यहां पर सी ओ टू, सी ओ टू बन जाएगा। अब चाहो तो तुम देख लो इक्वेशन बैलेंस है या नहीं, एकदम बैलेंस है। तो सी ओ टू गैस तेज बुदबुदाहट के साथ निकलती है। अब देखो कैसे निकलती है। मैंने कहा वॉशिंग सोडे में अगर हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपका मिला दिया हुआ है तो बेसिकली वहां पर आपका सॉल्ट बनेगा, साथ ही साथ वाटर बनेगा, साथ ही साथ आपका क्या बन जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो आपकी एमिट हो जाएगी। किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई प्रॉब्लम यहां तक अगर नहीं है तो मुझे बता दो। तो ये हो जाएगा भाई आपका वॉशिंग सोडा, HCl, आपका NaCl, H2O और आपका कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहां से निकलेगी। ठीक इसी प्रकार से CO2 गैस एक और इक्वेशन में निकलती है जब चूना पत्थर को हम गर्म करते हैं। CaCO3 को जब हम क्या करते हैं, गर्म करते हैं। CaCO3 को जब हम गर्म करते हैं, तो जब हम CaCO3 को गर्म करते हैं मेरे प्यारे मित्र, तो गर्म करने पे क्या होता है बेसिकली याद रखिएगा, ये आपके CaO और साथ ही साथ आपका कैल्शियम ऑक्साइड और याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड में आपका बदल जाता है। तो बेसिकली क्या होगा अगर हम लाइमस्टोन को गर्म करेंगे, ये हमारा लाइमस्टोन है जी, समझ गया मेरी बात ना, लाइम याद रखिएगा आप सभी लोग स्टोन है, ठीक है। इसे गर्म करने पर हमारा क्या मिलता है भाई, क्विक लाइम मिलता है भाई, क्विक याद रखिएगा लाइम मिलता है, जिसे कहते हैं बिना बुझा चूना, बिना बुझा चूना, बिना बुझा आपका चूना, और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहां से आपकी निकलती है, ये चूना पत्थर हो जाएगा आपका, ठीक है जी। अगला, अगले सवाल पे आ जाते हैं भाई साहब। अगला सवाल हमारा, जल की अस्थायी कठोरता हेतु कौन सा यौगिक उत्तरदायी होता है? टेम्परेरी हार्डनेस अगर हम बात करते हैं, टेम्परेरी हार्डनेस ऑफ वाटर की बात करते हैं, तो टेम्परेरी हार्डनेस ऑफ वाटर कौन करता है? Magnesium sulphate, magnesium hydrogen carbonate या मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड या कैल्शियम कार्बोनेट, बताएंगे जी। अगर हम बात कर रहे हैं टेम्परेरी हार्डनेस की बात कर रहे हैं तो जरा बता दो, लाइक कर दो यार, मतलब हद है, यहां पर 100 से अधिक बच्चे यहां पर एक तरीके से लाइव हैं, लेकिन 50% केवल 30% बच्चों ने क्या किया हुआ है आपका लाइक किया हुआ है। बहुत मतलब सही, ये तुम्हें क्लास के प्रति तुम्हारा प्यार दिख जाता है कि भाई साहब बिना बोले बिना चिल्लाए टीचर पढ़ाए भी और तुमसे कहे भी बेटा कर दे रे लाइक, लाइक कर दे रे भाई, है ना। बोलना अच्छा तो नहीं लगता, लेकिन तुम्हें मतलब मैं क्या ही बोलूं, समझ रहे हो। जल्दी से लाइक कर दो फटाफट, एकदम शानदार तरीके से लाइक करो और फिर आंसर दो। तुम जो बोलते हो ना सर हमारे आंसर गलत क्यों होते हैं, यही कारण है, टीचर की सेशन को लाइक नहीं करोगे तो आंसर गलत ही होंगे। एक बार उसे लाइक करो फिर आंसर दो, फिर तुम देखना कैसे सही आंसर आते हैं।
है ना जी। तो एक बार थोड़ा सा लाइक वाइक करके फिर आंसर दो, फिर देखना आंसर कैसे गलत होते हैं मेरे भाई। यहां पर बता दो जी क्या होगा। तो जब भी हम बात करते हैं किस चीज की, आपके टेम्परेरी हार्डनेस की, तो मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट, कैल्शियम और मैग्नीशियम के जब बाइकार्बोनेट्स, कैल्शियम और मैग्नीशियम के जो बाइकार्बोनेट्स हैं जब वो पानी में आपका मिल जाएंगे तो बेसिकली क्या होगा, एक तरीके से टेम्परेरी हार्डनेस हो जाएगा। और टेम्परेरी हार्डनेस को उबाल कर, उबाल कर क्या कर सकते हैं हम सभी लोग, दूर कर सकते हैं। उबाल कर क्या कर सकते हैं, दूर कर सकते हैं, ये आपको समझना है, है ना। क्लियर है, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ये होगा हमारा सी ए फॉर हमारा कैल्शियम हो जाएगा, कैल्शियम होगा, ओ फॉर हमारा ऑक्सी होगा आपका, सी एल टू मतलब हमारा क्लोराइड हो जाएगा, क्लोराइड हो जाएगा। अच्छा, ऑक्सी को कई कई जगह पर हाइपो वर्ड से भी हम रिप्रेजेंट करते हैं क्योंकि अकेला ऑक्सीजन हाइपो कहलाता है। कैल्शियम हाइपोक्लोराइड या कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड इसे कहते हैं bleaching powder, bleaching powder, bleaching powder, bleaching powder basically याद रखिएगा दाहक सोडा, दाहक सोडा क्या होगा जी, ब्लीचिंग पाउडर दाहक सोडा हो जाएगा। सर कॉस्टिक सोडा एक बार और बता दीजिए भाई, कॉस्टिक सोडा जिसे कहते हैं बेसिकली क्या, कॉस्टिक सोडा को कहते हैं भाई हमारा आ, अच्छा ब्लीचिंग, सॉरी माफी माफी चाहूंगा भाई साहब, ये कॉस्टिक सोडा होगा हमारा दाहक सोडा, दाहक सोडा कॉस्टिक सोडा हो जाएगा भाई। ये होगा हमारा विरंजक चूर्ण, माफी चाहूंगा हिंदी में लिख लो विरंजक, विरंजक याद रखिएगा, चूर्ण कर दो इसे, मतलब जो हमारा ब्लीचिंग पाउडर होगा वो हिंदी में होगा विरंजक चूर्ण, और दाहक सोडा होगा हमारा कॉस्टिक सोडा जिसका फॉर्मूला होता है भाई हमारा NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये आपको समझना है बहुत अच्छे से, ठीक है जी, ठीक है जी, एकदम बढ़िया। तो ये हो जाएगा आपका। अगला सवाल, पत्थर को ठोकर मारने पर चोट लगने का कारण बताइए। तो जब भी पत्थर को ठोकर मारते हैं और हमें चोट लगती है तो वो बेसिकली प्रतिक्रिया की वजह से लगती है, रिएक्शन है ना, रिएक्शन की वजह से। और ये बेसिकली याद रखिएगा न्यूटन, न्यूटन्स, न्यूटन्स आपका थर्ड लॉ है जो इस बारे में जानकारी देता है कि आपका एक्शन और रिएक्शन के बारे में, कि सामने वाले पे आप जितनी ताकत से उसे एक तरीके से क्या करेंगे, उस पर मारेंगे, उतना ही सेम याद रखिएगा फोर्स आपकी तरफ वो लगाएगा, है ना। तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए किस वजह से आपका चोट लग जाएगी, आपके रिएक्शन की वजह से। और एक्शन रिएक्शन जो हो जाएगा वो आपका थर्ड लॉ होगा आपके न्यूटन्स का। अगला, सामान्य गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? गुब्बारे में वो नॉर्मल जो आपके बलून्स होते हैं वो बेसिकली वो बलून्स जो आपका हवा में क्या हो सकते हैं, आपका उड़ सकते हैं, हवा में आपका उड़ सकते हैं, हवा में उड़ सकते हैं जो बलून, उनमें आपका कौन सी गैस भरी जाएगी, हीलियम गैस भरी जाएगी। एच ई फॉर आपका हीलियम गैस। कौन सी गैस जी हमारी, H E for helium gas. Atomic number कितना है, दो है हीलियम का, और ये एक नोबल गैस है साथी। ये क्या है साथी आपका, नोबल क्या है हमारी गैस है, जिसे कहते हैं इनर्ट गैस। क्या कहेंगे जी आपका, इनर्ट, इनर्ट गैस कहते हैं आपका, इनएक्टिव गैस कहते हैं, अक्रिय गैस कहते हैं। ये हो जाएगी आपकी हीलियम। तो हीलियम भरेंगे, इससे क्या होगा, मान लीजिए क्या है आपकी एयर है, मान लीजिए ये क्या है हमारी एयर है, ये हमारी एयर है, ये हमारी वायु है। तो वायु के ऊपर वो गुब्बारा क्या होगा आपका चला जाएगा और उस पर भरी होगी हमारी हीलियम। क्या भरी होगी, हीलियम। तो एयर के ऊपर वो गुब्बारा चला जाएगा, बिकॉज जो हीलियम की जो डेंसिटी है, जो हीलियम की डेंसिटी है लेस देन एयर है, लेस देन याद रखिएगा आप सभी लोग एयर है, और जिसकी डेंसिटी क्या होती है लेस देन होती है वो ऊपर होता है, और जिसकी डेंसिटी मोर देन होती है वो नीचे होता है। तो एयर की डेंसिटी मोर देन हीलियम है। क्या है साथी आपका, मोर देन, मोर देन आपका हीलियम, मोर देन हीलियम है। तो हीलियम से ज्यादा है तो एयर नीचे और आपका हीलियम ऊपर, तो बलून भी ऊपर चला जाएगा हीलियम के साथ। तो एयर में क्या होगा साथी आपका, बलून ऊपर की ओर आपका चला जाएगा। नाइट्रोजन की अगर हम बात करें तो वायुयानों के टायरों में, वायुयानों के याद रखिएगा आप सभी लोग टायरों में ये भरी जाएगी। साथ ही साथ याद रखिएगा चिप्स के पैकेट में, चिप्स के बेसिकली जो क्या होते हैं पैकेट होते हैं उसमें भरी जाएगी। साथ ही साथ इसे और हम कहाँ फिल करेंगे बेसिकली नाइट्रोजन को, आपके एयर, एरोप्लेन के टायर्स में, चिप्स के पैकेट में और बल्बों में। अच्छा, मेन इसको भरने का रीजन क्या होता है, दो रीजन होते हैं आपके नाइट्रोजन को भरने का। एक तो एनटीपी पर नॉर्मल टेम्परेचर और प्रेशर, प्रेशर पर ये क्या है आपका इनर्ट है, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर और प्रेशर पर ये क्या है अक्रिय है, रिएक्ट नहीं करेगी। दूसरा बाय नेचर कैसी है, ठंडी गैस है। ये कैसी है साथी आपका, कोल्ड गैस है। तो जब ये ठंडी गैस है तो इससे होगा क्या साथी, अब मान लो चिप्स के पैकेट के अंदर हमने भरा हुआ है इस गैस को। अब एक तो देखो एनटीपी पर रिएक्ट नहीं करेगी तो अंदर के जो भी चिप्स वगैरह होंगे उनसे रिएक्ट करके उन्हें खराब नहीं करेगी, इनर्ट जैसा व्यवहार कर रही है ना क्योंकि एनटीपी पे। दूसरा आपको पता है कभी भी कोई चीज हम फ्रिज में रखते हैं तो खराब नहीं होती है। अब चिप्स के जो पैकेट आते हैं उसके अंदर भर दी नाइट्रोजन, नाइट्रोजन है ठंडी गैस, तो एक चिप्स जो है वो ऐसे एटमॉस्फेयर में आ जाएंगे, ठंडे एटमॉस्फेयर में आएंगे, ऐसा लगेगा कि चिप्स जो है वो फ्रिज के अंदर है, क्योंकि नाइट्रोजन बाय डिफॉल्ट होती है ठंडी गैस, तो चिप्स को खराब होने से बचाएगी। क्योंकि पैकेट के अंदर एकदम फूला होता है पैकेट, क्योंकि नाइट्रोजन भरी होती है, उस नाइट्रोजन गैस के कॉन्टेक्ट में चिप्स रहते हैं, तो वो चिप्स भी ठंडे हुए होते हैं तो खराब नहीं होते। एरोप्लेन के आपके टायर में, टायर एकदम से रनवे पे टकराएगा, टकराएगा तो टायर और जो आपका क्या है रनवे है उसमें एकदम से फ्रिक्शन होगा, इतनी तेजी से एरोप्लेन टकराएगा, हाथ रगड़ लो तो गर्म हो जाते हैं, तो टायर टकराएगा जमीन से तो क्या होगा, हीट जनरेट होगी, अंदर नाइट्रोजन होगी, ठंडा कर देगी उस हीट को, तो टायर फटेगा नहीं भाई साहब।
बल्ब के अंदर टंगस्टन का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, बल्ब फट सकता है भाई साहब, बल्ब का जो क्या है कांच है वो फट सकता है, लेकिन अंदर नाइट्रोजन भरी है तो टंगस्टन के एटमॉस्फेयर को वो मेंटेन कर रहा है, ठंडा कर रहा है। तो कहीं ना कहीं अब पानी तो भर नहीं सकते उसके अंदर कि टायर के अंदर पानी भर दो हवा के साथ, तो अगर टकराएगा तो भाई साहब पानी हीट को ठंडा कर देगा। तो नाइट्रोजन गैस भर देते हैं उस उस जगह पर जहां पर चीजों को ठंडा रखने की जरूरत है, चाहे चिप्स के अंदर, आपके चिप्स के पैकेट के अंदर, चाहे आपके एरोप्लेन के टायर्स के अंदर, है ना। गर्मियों में हम जब गाड़ी चलाते हैं बाइक, तो टायर जो होते हैं वो सड़क से क्या होते हैं एक तरीके से बार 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 क्या होता है एक तरीके से रोल करता है, तो फट जाता है कई कई बार टायर। लेकिन आजकल जो नाइट्रोजन वाली हवा आ रही है, तो नाइट्रोजन वाली हवा भरने से क्या होगा, अगर कितना भी टायर घिस जाए सड़क पे, फ्रिक्शन हो जाए, चाहे टायर गर्म हो जाए, उसे अंदर की नाइट्रोजन ठंडा करते जाती है, टायर फटते नहीं है। दिमाग समझ में आया कि नहीं आया? दिमाग लगाया करो थोड़ा सा चीजों में। चलो तो आज के लिए फिलहाल इतना ही मेरे प्यारे मित्रों। सेशन अगर बढ़िया लगा हो तो सेशन को लाइक करिएगा। एक आपका प्रश्न रहेगा होमवर्क के तौर पर मैं दूंगा कि ट्यूबलाइट में आपका लो प्रेशर पर कौन सी गैस भरी जाती है। चार ऑप्शन है, कमेंट करके आप लोग बता दीजिएगा। आपको इसकी पीडीएफ के लिए जुड़ना है साथी कहां पर, एक तरीके से बिहार अड्डा का जो ऑफिशियल हमारा टेलीग्राम चैनल है वहां पर देख लीजिएगा। अगर कई विद्यार्थी कहते हैं कि वो मिलता नहीं है तो आप अभी हाल फिलहाल जो पीडीएफ है आप Dilawar sir science club Telegram के अंदर जाकर ले सकते हैं साथी। मैं बात कर लेता हूं बाकी, है ना, अगर जो कम्युनिटी वगैरह मेरी एप्लीकेशन पे बन जाएगी तो आपको वहां पीडीएफ मिल जाएगी। अभी फिलहाल चूंकि आपका जो एक तरीके से क्लास है, जो नोट्स है वो बनते रहे, इसीलिए आप Dilawar sir science club एक टेलीग्राम चैनल है वहां पर आप जुड़कर इस पीडीएफ को ले लीजिए, नोट्स बना लीजिए, आपके काम आएंगे नोट्स, ठीक है जी। तो टेलीग्राम के अंदर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, जो मैंने आपको कहा है वो सर्च कर लीजिएगा और जाकर क्या कर लीजिएगा, पीडीएफ अपनी ले लीजिएगा। बाकी कम्युनिटी बनने के बाद आपको पीडीएफ एप्लीकेशन पे मिलेगी, अभी टेलीग्राम पे मिलेगी, ठीक है जी। तो चलिए, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जूलॉजी की जो क्लास है वो चलती है सुबह सात से नौ, चैनल पर जाके देख लिया करो भाई, चैनल पे जाके देख लिया करो। मैं आपको अभी बता देता हूं चैनल पे वो जो है हमारी बेसिकली याद रखिएगा, आप कह सकते हैं जो क्लास है वो कहाँ मिलेगी मैं अभी आपको बता देता हूं। एक सेकेंड का मुझे टाइम दीजिए, आप एक सेकेंड का टाइम दीजिए। आपकी जो क्लास है वो कहाँ मिलेगी मैं आपको बिल्कुल बखूबी बता देता हूं। मैंने आपसे कहा था कि आपको बताना है कि ट्यूबलाइट के अंदर आपका लो बेसिकली याद रखिएगा प्रेशर में आपकी कौन सी गैस भरी जाती है ट्यूबलाइट के अंदर, बताइए जी। ट्यूबलाइट के अंदर आपकी कौन सी गैस बेसिकली यहां पर आपकी फिल थी, कोई मुझे बताएगा क्या? ट्यूबलाइट के अंदर कौन सी गैस आपकी फिल पाई जा रही थी, एक बार आप लोग फटाफट मुझे बता देंगे। ट्यूबलाइट के अंदर आपके ऑर्गन और नियॉन, नियॉन और आपका पारद वाष्प, नाइट्रोजन और नियॉन और केवल ऑर्गन। बहुत सारे विद्यार्थियों ने आंसर दिया हुआ था और एकदम सही आंसर दिया हुआ था कि सर हमारा नियॉन और जो हमारा मरकरी वेपर है, मरकरी वेपर है वो आप फिल कर दीजिए, बिल्कुल ठीक है। अगर हम नियॉन की बात करते हैं तो बेसिकली एनी फॉर नियॉन होता है एटॉमिक नंबर हमारा, basically Ne for neon atomic number हमारा टेन है, ठीक है। और मरकरी वेपर की बात करते हैं भाई, मरकरी वेपर। तो बेसिकली जो मरकरी होता है मेनली उससे ही वेपर तैयार किया जाएगा। तो मरकरी से हम वेपर तैयार करते हैं। मरकरी क्या होता है जी आपका एच जी फॉर हमारा मरकरी है। एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा, 80 हो जाएगा। एटॉमिक नंबर मेरे प्यारे मित्र हमारा 80 हो जाएगा, एटॉमिक नंबर 80 हो जाएगा। तो मरकरी और बेसिकली उसके साथ नियॉन का आप कह सकते हैं एक तरीके से मिक्सचर वहां पर आपका भरा जाएगा। केवल आपका ऑर्गन ये पीले बल्बों में भरा जाएगा। जो हमारे पीले क्या होते हैं बेसिकली आपके बल्ब होते हैं। पीले बल्ब का मतलब है, पीले बल्ब का मतलब होता है जो हमारे टंगस्टन जिनमें हम इस्तेमाल करते हैं ना, जो टंगस्टन, टंगस्टन का जो एक तरीके से फिलामेंट जिनके अंदर आपका लगा होता है, वहां पर ऑर्गन और ऑर्गन के साथ साथ बेसिकली याद रखिएगा नाइट्रोजन, ऑर्गन के साथ हमारा नाइट्रोजन, ऑर्गन के साथ हमारा नाइट्रोजन फिल होता है पीले वाले बल्बों में। और सड़कों पर जो पीले लैंप होते हैं, सड़कों पर पीले लैंप, उनमें सोडियम वाष्प होता है। सड़कों पर, सड़कों पर नोट डाउन करना, सड़कों पर जो पीले क्या होते हैं लैंप होते हैं, सड़कों पर पीले लैंप जो होते हैं उनमें सोडियम का क्या होता है भाई हमारा वेपर होता है, सोडियम वेपर, सोडियम वेपर। अच्छा, सोडियम वेपर क्यों फिल किया जाता है? क्योंकि सोडियम वेपर से निकलने वाली लाइट मोनोक्रोमैटिक होती है, एक वर्णी होती है, तो वो अलग अलग कलर्स में स्प्लिट नहीं होती है। दैट्स वाई आपको एक तरीके से लाइट फैली हुई दिखाई नहीं देती, एक स्ट्रेट लाइट में दिखाई देती है, आगे की चीजें क्लियर आपको दिखाई देंगी, क्योंकि लाइट उसमें स्ट्रेट एकदम क्या करेगी साथियों, ट्रैवल करेगी, ताकि आगे जो भी चीजें हैं, जो भी ऑब्जेक्ट हैं आपको क्लियरली दिखाई दे। अगर लाइट स्प्लिट होगी तो फिर आपको क्लियरली चीजें दिखाई नहीं होगी। जनरली बारिश के टाइम पर आप देखते हैं आपकी सड़कों पर लगी हुई रोशनी तब भी आपको क्लियर एक तरीके से दिखाती है, बिकॉज वहां से मोनोक्रोमेटिक या एक वर्णी लाइट, एक वर्णी प्रकाश आपका निकलता है। यह आपका ट्यूबलाइट हो गया। नेक्स्ट, सोडियम में सबसे अधिक पाया जाने वाला लवण कौन सा है? सोडियम का सबसे ज्यादा पाया जाने वाला आपका सॉल्ट है। चलिए, सोडियम का जो सबसे ज्यादा पाया जाने वाला आपका जो सॉल्ट है वो एक बार बता देंगे। गुड आफ्टरनून आप सभी लोगों को, गुड आफ्टरनून आप सभी लोगों को, है ना, हैव अ नाइस डे, आप सभी का दिन अच्छा जाए। मुझे एक यहां पर बता देंगे आपका सोडियम का, sodium carbonate, sodium sulphate, sodium bicarbonate या सोडियम क्लोराइड। आंसर हमारा सोडियम क्लोराइड हो जाएगा। सर क्यों ऐसा सोडियम क्लोराइड? अच्छा, अगर हम बात करते हैं सोडियम की, सोडियम की तो सोडियम क्लोराइड ये 75% कहां मिलता है हमारे बेसिकली सी में मिलता है, समुद्र में मिलता है। कहां मिलता है जी? हमारे समुद्र में मिलता है। तो समुद्र में ये मिलता है आपका 75%। कितना परसेंट जी? 75%। तो 75% हमारे समुद्र के अंदर NaCl या नमक मिलेगा आपका। इसलिए सोडियम का सबसे ज्यादा पाया जाने वाला जो हमारा क्या है एक तरीके से सॉल्ट है, वो हमारा सोडियम क्लोराइड हो जाएगा। कोई दिक्कत परेशानी? आप लोग को थोड़ा सा लेट दिखाई दे रहा है क्या स्क्रीन? एक बार मुझे बताएंगे।
लेट दिखाई दे रहा है क्या, एक बार मुझे बताएंगे फटाफट। अच्छा, बाकियों के बारे में अगर हम जानकारी लें, सोडियम कार्बोनेट भाई साहब Na2CO3 dot ten H two O dot ten H two O, sodium sulphate Na2SO4, Na2SO4 sodium sulphate. Sodium bicarbonate की अगर हम बात करते हैं तो ये हो जाएगा आपका, ये सोडियम है, H फॉर आपका बाई है, CO3 मतलब कार्बोनेट है, इसे कहेंगे बेकिंग सोडा। नोट डाउन कीजिएगा, बेकिंग सोडा जो हमारा डायरेक्ट सोडियम बाइकार्बोनेट है। तो जहां भी आपका बाई आ जाए और फॉर्मूले में H आ जाए तो बाई हाउस में आएगी खाना बनाने, बाई हाउस में आएगी खाना बनाने, तो सोडियम के बीच में H मतलब हाउस आ जाए तो खाने का हो जाएगा, और H को अलग हम अलग कर देते हैं और बाई को अलग कर देते हैं तो खाना बनाना नहीं बनेगा घर में, तो डायरेक्टली सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा जी, सोडियम कार्बोनेट होगा, कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट होगा। और बेसिकली याद रखिएगा ये जो सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट है, इसे क्या कहेंगे जी, सोडियम कार्बोनेट को क्या कहेंगे भाई, तो सोडियम कार्बोनेट को हम कहेंगे आपका वॉशिंग सोडा जी। क्या कहेंगे, वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा या आप कह सकते हैं धावन सोडा के नाम से इसे हम जानते हैं जी। ठीक है जी, सोडियम, हाँ सोडियम कार्बोनेट धावन सोडा हो जाएगा, बाइकार्बोनेट बेकिंग सोडा हो जाएगा। चलिए move to the next question. निम्न में से कौन सी आदर्श गैस नहीं है, आइडियल गैस नहीं है इनमें से, बताएंगे। ठीक है, चलिए कमेंट करते चलेंगे भाई फटाफट फटाफट, और यहां पर बताएंगे कि भाई इनमें से कौन सा आपका बेसिकली आपका आदर्श गैस नहीं है। ठीक है जी, आ, पंकज कुमार जी कह रहे हैं सर प्लीज ये बता दो कि बीपीएससी टीआरई 3.0 में साइंस टीजीटी में कौन से लेवल तक के क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है ना भाई साहब, याद रखिएगा टेंथ का जो आपका पार्ट होता है वो आपका क्या होता है, काफी ज्यादा पूछा जाता है, और कुछ कुछ हिस्सा आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ का भी है। मैं आपको बता दूं कई कई टॉपिक हैं और कई कई जो सवाल हैं वो इलेवेंथ ट्वेल्थ से भी पूछे गए हैं, और मैं सुबह क्लास ले भी रहा हूं सुबह सात बजे से लगातार आपकी नौ बजे तक। ठीक है ना, तो नाइन्थ टेंथ का आपका पोर्शन है मेजरली, लेकिन हाँ वो इलेवेंथ ट्वेल्थ के भी आपके पार्ट को टच करता है, इस बात में कोई दो राय नहीं है। तो उस लेवल तक भी हमें तैयार रहना पड़ेगा। अगर सत्यता की बात करोगे तो सच्ची बात अगर मैं आपको बताऊं तो ठीक है जी। यहां पर बताइए इनमें से कौन सा आपकी नोबल गैस नहीं है। नोबल गैस नहीं है भाई, सिलिकॉन नहीं है, बिल्कुल ठीक है भाई, सिलिकॉन नहीं है। नोबल गैस भाई साहब कहां आती है, तो हमारा जो ग्रुप, ग्रुप हमारा 18 होता है, ग्रुप 18 होता है साथी, हमारा ग्रुप 18 होता है जो, ठीक है ना। तो ग्रुप 18 की अगर हम बात करते हैं, ग्रुप 18 की अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली यहां पर आपका कौन-कौन हो जाएगा भाई, आपका हीलियम होगा, आपका नियॉन होगा, argon, krypton, xenon and radon, R N for radon, जिसका एटॉमिक नंबर आपका दो, दस, अठारह, छत्तीस, चौवन और छियासी। ये क्या है बेसिकली एटॉमिक नंबर्स हैं आपके बेसिकली 2, 10, 18, 36, 54 और आपका 86, ये आपके एटॉमिक नंबर्स हैं इनके, और ये सारे के सारे नोबल गैसेस हैं, जबकि सिलिकॉन सेमीकंडक्टर है, सिलिकॉन सेमीकंडक्टर है, नोट डाउन कीजिएगा, ठीक है ना। ये क्या है बेसिकली आपका सेमीकंडक्टर है, आपको यहां पर समझना है। चलिए, सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस यूज में लाई जाती है? Which gas is use to make soda water? Soda water अगर हमें बनाना है आपकी NO, CO, CO2 या हमारा SO2, soda water बनाने में सर जूलॉजी का कोई क्लास नहीं है जी, जूलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस हमारे चल रहे हैं सुबह सात से नौ, जूलॉजी ही कराता हूं सुबह सात से नौ। अच्छा, उसमें बेसिकली याद रखिएगा, हालांकि वो साइंस की क्लास ही चलती है, लेकिन उसमें से जूलॉजी आपको मिल जाएगा बढ़िया तरीके से, है ना। ठीक है जी, एक बार आकर देखो राशिद, और जो मेरी तीन मैराथन क्लासेस हैं वो एक बार अटेंड करके देखो, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई आपको जूलॉजी में बेहतर कंटेंट मिला या नहीं मिला। मैं ज्यादा बातें नहीं करूंगा, आपको केवल इतना कहूंगा कि एक बार जाकर आप सभी लोग उस क्लास को अटेंड करो, ठीक है जी। चलो, CO2 आ रहा है, वाह जी वाह, एकदम बढ़िया आपका आंसर CO2 होगा। सर अगर हम सोडा वाटर की बात करते हैं तो देखिए सोडा वाटर में CO2 जो होता है वो हमारे H2O से रिएक्ट करता है और यहां पर क्या बनाता है भाई, वो वो बनाता है H2CO3, H2CO3 और H2CO3 को कहते हैं कार्बोनिक, कार्बोनिक याद रखिएगा एसिड, कार्बोनिक एसिड कहते हैं जी, कार्बोनिक एसिड कहते हैं। और ये जो कार्बोनिक एसिड है बेसिकली कोल्ड ड्रिंक में मिलेगा, एक वीक एसिड है, एक क्या है हमारा वीक एसिड है, दुर्बल अम्ल है, आपको समझना है, मतलब उतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, वीकर एसिड है आपका कार्बोनिक एसिड। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस H2O से रिएक्ट करेगा तो H2CO3 मतलब जिसे कहते हैं हमारा एक वीकर एसिड कार्बोनिक एसिड वो तैयार होता है। अगर हम CO की बात करें, silent killer, silent killer, silent killer कहेंगे एक तरीके से, बिकॉज ये हमारे हीमोग्लोबिन के साथ रिएक्ट करता है और HbCO बनाता है भाई, HbCO carboxy haemoglobin, carboxy haemoglobin. और कार्बोक्सी हेमोग्लोबिन जब ये बनता है भाई यहां पर, तो बेसिकली ऑक्सीजन, ऑक्सीजन बॉडी में नहीं जा पाता, और ऑक्सीजन बॉडी में जब नहीं जा पाता है तो आप जानते हैं बिना ऑक्सीजन के क्या हो जाएगा, क्या होगा भाई साहब, जीवन नहीं रहेगा, हम अलाइव नहीं रह पाएंगे। एनओ SO2 की बात करूं एसिड रेन के लिए जिम्मेदार हो जाएगा, NO2 की बात करूं तो भी वो आपके बेसिकली जिम्मेदार हो जाएगा एसिड रेन के लिए। चलिए, भारत में नगर पालिका द्वारा जल का उपचार साधारणतः किससे किया जाता है? What is generally treated by the municipal municipality in India by, बताइए। जो नगर पालिका होता है आपका म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होता है, है ना, म्युनिसिपल जो क्या होता है बेसिकली याद रखना, जो आपका कॉर्पोरेशन होता है बेसिकली वहां पर वो लोग क्या यूज करते हैं पानी को साफ रखने के लिए? क्योंकि आपने देखा होगा नगर पालिका अलग अलग जगह पर जो हमारे तालाब वगैरह हैं, तालाब कह रहा हूं, जो हमारे कुएं वगैरह हैं, उन्हें साफ करने के लिए क्या करते हैं, छिड़काव करते हैं चीजों का। क्या है वो? हाँ, अगर कार्बन मोनोऑक्साइड की ज्यादा क्वांटिटी हो गई तो बिल्कुल मौत हो जाएगी। डी आंसर आ रहा है क्लोरीन, बिल्कुल ठीक है भाई। तो यहां पर आंसर होगा हमारा क्लोरीन, वो क्लोरीन का इस्तेमाल करेंगे। Potassium permanganate, potassium permanganate K M N O four, K M N O four, potassium permanganate, ये होता है भाई आपके वॉयलेट कलर का, वॉयलेट कलर का होता है जी, हमारे बैगनी रंग का होता है भाई, बैगनी रंग का होता है, वॉयलेट कलर का होता है। और बेसिकली जो हमारा के एम एन ओ फोर है आपका पोटेशियम परमैंगनेट है, ये कुएं में डालने वाली लाल दवा कहलाता है। क्या कहलाता है साथी आपका? कुएं में डालने वाली लाल दवा, कुएं में डालने वाली लाल दवा होती है, आप सभी को यहां पर समझना है। तो कुएं में डालने वाली लाल दवा बेसिकली बैगनी होती है सर, फिर लाल दवा पानी से रिएक्ट करने के बाद आपकी रेड हो जाती है। तो आपने देखा होगा कई बार हम एक दवा डालते हैं कुएं में, पुराने समय की बात है, अगर आपने कभी कुआं वगैरह देखा हो, उसमें अगर मान लो ऐसा हो कि उसका पानी खराब होने लग रहा हो, है ना, तो बेसिकली वहां पर हम के एम एन ओ फोर को एक तरीके से छिड़काव करते हैं इसका। अगला, आवर्त सारणी में सबसे हल्का तत्व है, फटाफट बताइए आप सभी लोग, जो सबसे एक तरीके से लाइटर एक तरीके से आपका एलिमेंट है। अच्छा, यहां पर आप ऑप्शन में ऐसा कर दो भाई, आवर्त सारणी में सबसे हल्का धात्विक तत्व कर दो भाई, धात्विक तत्व कर दो। याद रखिएगा आप सभी लोग, द लाइटेस्ट मेटल या lightest metallic element in the periodic table, lightest metallic element in the periodic table, lightest metallic element, metallic मतलब एक तरीके से धात्विक तत्व, मेटल वाला। तो बेसिकली मेटालिक जो एक तरीके से एलिमेंट है सबसे हल्का, वो लिथियम होगा। सर एक बात बताइए, लिथियम क्यों होगा? क्योंकि देखिए हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के बाद हमारा हीलियम है, हीलियम के बाद आपका लिथियम है। तो एटॉमिक नंबर की अगर हम बात करते हैं तो आपका हाइड्रोजन का वन, हीलियम का दो और लिथियम का आपका तीन हो जाता है। हाइड्रोजन का आपका एक हो जाएगा, हीलियम का दो और लिथियम का आपका तीन हो जाता है। तो हाइड्रोजन और हीलियम अगर हम दोनों की बात करेंगे, हाइड्रोजन और हीलियम दोनों की बात करेंगे तो these are non metals, these are non metals, these are non metals, ये हमारे अधातु हैं। क्या है जी हमारे? ये हमारे अधातु हैं, दीज आर नॉन मेटल्स। अब दीज आर नॉन मेटल्स तो भाई साहब मेटल की शुरुआत कहां से हुई है? लिथियम से। इसीलिए मेटालिक सबसे हल्का मेटल अगर कोई पूछे लिथियम लगाइएगा, क्योंकि भाई मेटल की जो शुरुआत है एक तरीके से वो लिथियम से हुई, तो सबसे हल्का आपका यही हो जाएगा, आंसर लिथियम होगा। प्लेटिनम की बात करें तो एटॉमिक नंबर कितना होगा आपका? 78 हो जाएगा। मैग्नीशियम का हो जाएगा भाई 12 और एल्यूमिनियम का आपका 13 होगा। चलिए जी, जंग से बचाव हेतु लोहे और इस्पात में कलई चढ़ाने के लिए किस पदार्थ का इस्तेमाल किया जाएगा? आपका टिन, जिंक, एल्यूमिनियम या हमारा सिल्वर। आपने देखा होगा कि जनरली लोहे पर अभी बरसात का मौसम आएगा तो लोहा अगर भाई साहब कहां पर पड़ा हुआ है, ये जो आयरन है अगर ये बेसिकली खुले में पड़ा हुआ है तो आपको पता है कि एयर, एयर और साथ ही साथ हमारा जो क्या होगा, नमी होगा। एयर जो हमारा नमी होगा वो रिएक्ट करके, वो रिएक्ट करके क्या बदल देंगे भाई इसे, आयरन को, आयरन को बदल देंगे हम सभी लोग F E two O three में। याद रखिएगा F E two O three में क्या कर देंगे आपका, बदल देंगे। जब अगर हम बात करते हैं किस चीज की, हम बात करते हैं आयरन की, तो एयर और नमी के कांटेक्ट में आने पर ये F E two O three में क्या हो जाता है साथी आपका, कन्वर्ट हो जाता है। और F E two O three क्या है, बेसिकली आपका रस्ट है, आपका रस्ट है, यही क्या है हमारा जंग है, यही हमारा जंग है, यही हमारा क्या है, रस्ट है। अब अगर मान लो हम चाहते हैं कि इसमें रस्ट ना लगे, किसका भाई आंसर आ रहा है जिंक, एकदम बढ़िया आंसर तो एकदम बढ़िया है भाई, जिंक एकदम सही आंसर है। अब क्या करेंगे, ये आयरन लेंगे और आयरन पे सपोज दैट आपने जस्ते की परत चढ़ा दी, जिंक की एक बढ़िया सी कोटिंग कर दी, जिंक की आपने कोटिंग कर दी। अच्छा, जिंक की जैसे ही आपने यहां पर कोटिंग की तो क्या ये आयरन अब एयर और याद रखिएगा आपके नमी के कांटेक्ट में आएगा, नहीं आएगा। तो क्या F E two O three बनेगा, रस्ट नहीं बनेगा, और नहीं बनेगा तो क्या जंग लगेगी, नहीं लगेगी। दैट्स वाई इस प्रोसेस को है, ये जो प्रोसेस कहलाती है, जो जस्ते की परत चढ़ाने की प्रोसेस है, गैल्वनाइजेशन, गैल्वनाइजेशन होगी, गैल्वनाइजेशन होगी, या इसे कहते हैं जस्तीकरण, इसे कहते हैं भाई हमारा जस्तीकरण कहते हैं, या इसे ही कहते हैं साथी हम यशदीकरण, यशदीकरण कहते हैं, यशदीकरण कहते हैं हम, जस्तीकरण कहते हैं। तो गैल्वनाइजेशन, जस्तीकरण या यशदीकरण इसे ही कहा जाता है, आपको समझना है, जो कि बेसिकली आयरन को आप कह सकते हैं रस्टिंग से आपका बचाता है। नोट डाउन कीजिएगा आप सभी लोग, तीन शब्द हैं, गैल्वनाइजेशन, गैल्वनीकरण या आपका जस्दीकरण या आपका यशदीकरण, है ना। तो ये आपको बहुत अच्छे से समझना है। Move to the next question, answer हो जाएगा आपका, ठीक है ना। अगर हम सिल्वर की बात करें, सिल्वर के काले पड़ने का कारण कोई बताएगा भाई, क्या होगा भाई, बताइए जी। सिल्वर जो बेसिकली काली पड़ जाती है तो हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण। अगर हम बात करते हैं एजी, एजी जब H2S के कांटेक्ट में आती है, हाइड्रोजन सल्फाइड के कांटेक्ट में आती है, तो बेसिकली वो क्या बनाती है भाई आपका, ये एजी आपके S फॉर आपके कह सकते हैं सल्फर के साथ रिएक्ट करता है और AGS बनाता है, और साथ ही साथ जो H2 गैस है वो आपकी क्या हो जाती है, यहां से एमिट हो जाती है। तो AGS का मतलब होता है आपका सिल्वर सल्फाइड, AGS, Ag मतलब हमारा सिल्वर है भाई, Ag मींस आपका सिल्वर और S मतलब हमारा सल्फाइड। तो ये बेसिकली क्या होगा, सिल्वर सल्फाइड बनेगा यहां पर। बेसिकली सिल्वर सल्फाइड के कारण हमारा चांदी काली पड़ जाएगी, बात खत्म। ये भी एक सवाल पूछा जाता है, इसलिए मैंने आपको बताया हुआ है। चलिए, अमलगम में रहता है, इंपॉर्टेंट सवाल है भाई, इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है कि जो अमलगम होता है, अमलगम के अंदर, amalgam contains, amalgam contains, amalgam contains.
अमलगम कंटेन्स, यहां पर बताएंगे आप सभी लोग अमलगम क्या कंटेन करता है भाई, बेसिकली अमलगम है क्या। चलिए आपको मैंने मौका दिया, जल्दी से बताएंगे कि अमलगम में क्या होता है। और मैं आपको बताऊं, अगर आप हमारे बैचेस के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आपको जाना है Adda247 एप्लीकेशन के अंतर्गत। और एप्लीकेशन के अंतर्गत जब आप जाएंगे तो मैं आपको बताऊं, जैसे ही आप एप्लीकेशन के अंतर्गत आएंगे बिहार एग्जाम में, स्टेट एग्जाम के बाद बिहार एग्जाम में, तो आप सभी लोग यहां पर क्या कर सकते हैं, बिहार के महापैक का हिस्सा बन सकते हैं। देखिए अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार का बेसिकली क्या है, महापैक। बिहार के महापैक का आप हिस्सा बन सकते हैं, जिसके अंतर्गत याद रखिएगा बिहार के सारे के सारे कोर्सेज की हम यहां पर आपको प्रिपरेशन कराते हैं। जैसे अगर हम बात करेंगे बिहार महापैक की तो B B S S C inter level ten plus two, Bihar शिक्षक भर्ती three point O, four point O, civil code, D El Ed, Bihar state, B Ed और अदर एग्जाम, सारे के सारे जो आपके एग्जाम्स हैं वो इस दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे के कोर्स के अंदर आपको मिल जाएंगे। बाय नाउ पे क्लिक करिएगा, एक कूपन कोड लगा दीजिएगा इस फी को और कम करने के लिए। कूपन कोड क्या होगा सर जी जरा बताइए, कूपन कोड क्या हो जाएगा हमारा यहां पर, कूपन कोड हो जाएगा Y eight double zero, Y eight double zero और करना है अप्लाई। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो याद रखिएगा बारह महीने की वैलिडिटी के साथ सत्ताईस सौ याद रखिएगा आप सभी लोग उनसठ रुपए में, मतलब टू सेवन फाइव नाइन रुपीस में, टू सेवन फाइव नाइन रुपीस में आपको ये बैच मिल जाएगा। जैसे ही आप कूपन कोड इस्तेमाल करेंगे वाई एट डबल जीरो, क्या यूज करेंगे मेरे प्यारे मित्र, वाई एट डबल जीरो। तो आज ही साथी लगाइए कूपन कोड वाई आठ सौ और जुड़िए हमारे बिहार महापैक के साथ या किसी भी कोर्सेज के साथ जिस कोर्स के आप साथ आप जुड़ना चाहते हैं मेरे प्यारे मित्र। ठीक है जी, चलो हम आते हैं सवाल पे। अमलगम में क्या होता है? टीयर 4.0 की टी टीआरई 4.0 की क्लास, आप बिहार महापैक का हिस्सा बन जाइए। जो भी लेटेस्ट कोर्स आएगा आपको मिल जाएगा, जो भी लेटेस्ट कोर्स आएगा आपको मिल जाएगा। महापैक का आप हिस्सा बन जाइए। वैलिडिटी है आपकी कितनी, बारह महीने, है ना। जो भी नया कोर्स आएगा आपको मिल जाएगा। अमलगम में होता है हमारा बेसिकली एच जी। एच जी बोले तो हमारा सर, एच जी का मतलब होता है हमारा पारा, मरकरी। सर ये क्या मतलब है, हमने कई बार सुना हुआ है केमिस्ट्री में अमलगम अमलगम, बट है क्या? देखिए सिंपली, जब भी हमारा जो पारा होगा, हमारा जो मरकरी होगा, जब भी हमारा जो पारा होगा, हमारा मरकरी किसी मेटल से रिएक्ट कर जाएगा, किसी धातु या किसी मेटल से आपका रिएक्ट कर जाएगा। हमारा जो पारा है, मरकरी है, वो हमारे किसी मेटल से रिएक्ट कर जाएगा, तो मरकरी और मेटल, मरकरी और मेटल के रिएक्ट करने से ही अमलगम बनता है। बिल्कुल सर, मतलब सिंपल सी बात यह है कि मरकरी है, ये लिक्विड मेटल है। अच्छा है हमारा मरकरी भी लिक्विड मेटल है, हमारा मरकरी भी लिक्विड मेटल, ये भी हमारा क्या है साथी आपका द्रवीय धातु है, ये भी हमारा द्रवीय धातु है, हमारा लिक्विड मेटल है, ये भी हमारा लिक्विड मेटल है। लेकिन जो मेटल है वो मरकरी से जब रिएक्ट करेगा तो अमलगम को आपका तैयार करेगा। तो आंसर क्या होगा हमारा, बेसिकली आपका सी हो जाएगा। अच्छा जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए इस मरकरी ने आपके सिल्वर के साथ रिएक्ट किया, हमने मरकरी में सिल्वर को आपका घोल दिया तो क्या तैयार हुआ? सिल्वर अमलगम, सिल्वर अमलगम। और ये जो सिल्वर अमलगम है भाई, ये जो सिल्वर अमलगम है, ये बेसिकली याद रखिएगा आप सभी लोग, ये दांतों के गैप को भरने में, दांतों के गैप भरने में, दांतों के गैप भरने में क्या किया जाएगा आपका इस्तेमाल किया जाएगा। तो दांतों के जो हमारे गैप है उन्हें भरने में आपका इस्तेमाल किया जाएगा। तो जो तीत के बीच में जो गैप होता है ना कई कई बार, उन्हें भरने में इसका इस्तेमाल किया जाएगा। आगे चलते हैं जी, चलो इसका आंसर बताएंगे क्या है भाई, कौन सा आभासी बल है, कौन सा आपका वर्चुअल फोर्स है, वर्चुअल फोर्स है आपका आभासी बल है, इनमें से कौन सा? ठीक है जी, चलो बताओ भाई, चलो ठीक है ना, ठीक है, चलो जी यहां पर बताइए कौन सा आभासी बल है। डी आंसर आ रहा है आपका प्रबल। ओहो, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स एक वर्चुअल फोर्स है, वाह जी वाह। अरे भैया स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, प्रबल नाभिकीय बल सबसे ज्यादा शक्तिशाली स्ट्रॉन्ग फोर्स है, जिसे तुम वर्चुअल फोर्स कह रहे हो। आभासी, बस मतलब फील हो रहा है कि कोई न्यूक्लियर फोर्स है लेकिन है नहीं, है ना, फील हो रहा है कि कोई न्यूक्लियर फोर्स है। अरे भाई साहब न्यूक्लियर फोर्स एक्चुअल में है, बताओ जी कौन सा नहीं है? सेंट्रीपिटल फोर्स। अगर हम बात करते हैं कि आपका अभिकेंद्रीय बल है, किसी सर्किल की तरफ आप क्या कर रहे हैं भाई, किसी सर्किल में, किसी सर्किल में आप क्या कर रहे हैं, घूम रहे हैं, किसी सर्किल में आप क्या कर रहे हैं जी, आप घूम रहे हैं। तो किसी सर्किल में जब आप घूम रहे हैं, किसी सर्किल में जब आप घूम रहे हैं, ठीक है ना, किसी सर्किल में जब आप घूम रहे हैं तो बेसिकली याद रखिएगा सेंटर की तरफ एक फोर्स आपका क्या होता है भाई, वर्क करता है। सेंटर की तरफ क्या करता है आपका एक फोर्स क्या करता है आपका वर्क करता है। सेंटर की तरफ एक फोर्स क्या करता है आपका वर्क करता है। तो बेसिकली ऐसा फील होगा कि ऐसा कोई फोर्स आपका सेंटर की तरफ वर्क कर रहा है, बट वो एक तरीके से वर्चुअल फोर्स होगा। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स जो होगा ये सबसे प्रबल एक तरीके से क्या होगा आपका बल होगा। भाई साहब न्यूक्लियर फोर्स बेसिकली याद रखिएगा स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग याद रखिएगा स्ट्रॉन्ग फोर्स हो जाएगा। दूध मथने पर क्रीम अलग हो जाती है, इसका कारण बताइए। Explain the reason why cream separates when milk is crude. तो बेसिकली याद रखिएगा तो बेसिकली याद रखिएगा, जब उसे हम क्या करते हैं एक तरीके से मथते हैं तो आपका gravitational force, centripetal force, centrifugal या आपका फ्रिक्शनल फोर्स, बताएंगे। दूध मथने पर आपका एक तरीके से क्रीम का अलग होना, बताइए। दो फोर्स होते हैं, एक तो भाई साहब आपका मान लीजिए सर्किल है, तो सर्किल से आप कह सकते हैं ये मान लीजिए आपका सर्किल है, ये आपका सर्किल है। आपको एक चीज पता होना चाहिए, सर्किल से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है, सर्किल से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है, तो जो बाहर की तरफ फोर्स लग रहा है उसे क्या कहते हैं भाई, सर्किल से बाहर की तरफ उसे कहते हैं साथी आपका अपकेंद्रीय फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, उसे कहते हैं अपकेंद्रीय बल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अपकेंद्रीय बल। और एक जो सेंटर की तरफ लग जाता है आपका, जो सेंटर की तरफ आपका लगता है भाई, सेंटर की तरफ लगता है, टुवर्ड्स दी सेंटर जो लगता है उसे क्या कहेंगे साथी आप सभी लोग, उसे कहेंगे अभिकेंद्रीय बल, सेंट्रीपेटल फोर्स। अगर हम बात करें तो ये दो क्या है हमारे फोर्सेस हैं। दूध मथने पर क्रीम का अलग होना अपकेंद्रीय बल होगा। तो दूध जब मथते हैं तो एक बर्तन में आपने दूध लिया, आप उसे इस तरीके से चला रहे हैं, तो आप सेंटर से बाहर की तरफ दूध फेंक रहे हैं, सेंटर से बाहर की तरफ, तो बाहर की तरफ जब आप फेंक रहे हैं तो बाहर की तरफ, बाहर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल लगेगा, अपकेंद्रीय लगेगा, तो अपकेंद्रीय बल हो जाएगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हो जाएगा। आंसर क्या होगा हमारा, सी हो जाएगा। ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं होगा, गुरुत्वीय बल नहीं होगा, आपका अपकेंद्रीय बल होगा। समझ गए ना। तो ये दोनों आपके जो फोर्सेस हैं वो मैंने यहां पर आपको बता दिए हुए हैं। अब आप दिमाग लगाइए, आप वॉशिंग मशीन में आपने काम किया, वॉशिंग मशीन में क्या होता है, बीच में ग्राइंडर लगा रहता है, वो घूमता है और कपड़ों को बाहर की तरफ फेंकता है। वो इस तरीके से घूम कर कपड़ों को बाहर की तरफ फेंकता है ताकि वो प्लास्टिक का जो एक तरीके से वॉशिंग मशीन है उससे जाके कपड़े टकराते हैं, वापस आते हैं, फिर वो फेंकता है। तो सेंटर से बाहर की तरफ फेंक रहा है। तो सेम सेम अगर बात करें अपकेंद्रीय की, तो ये वॉशिंग मशीन भी इसी सिद्धांत पर आपका काम करती है। जो हमारी वॉशिंग याद रखना है मशीन है, वॉशिंग मशीन भी। चलिए अगला, विनाशकारी भूकंप के गुरुत्व के कारण जो आपका त्वरण होगा वो होगा आपका 9, याद रखिएगा 50 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। जो एक तरीके से आप कह सकते हैं ज्यादा भयंकर का जो क्या होगा आपका भूकंप होगा, उससे निकलने वाला जो क्या होगा आपका एक्सेलरेशन होगा। गुरुत्वा भूकंप की अगर हम बात करें तो इसका जो मापन होता है या इसका एक ग्राफ में एक तरीके से जो निरूपण होता है, तो कौन सा ग्राफ है भाई, सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ में क्या किया जाता है, एक तरीके से ग्राफ के फॉर्म में आपका एक तरीके से आप कह सकते हैं भूकंप का ग्राफी निरूपण किया जाता है, ठीक है जी, सिस्मोग्राफ में। साथ ही साथ आपका जो एक स्केल होता है जिसमें मापा जाता है आपके भूकंप, भूकंप को, वो रिक्टर आपका क्या है, स्केल है। तो भाई साहब ध्यान रखना है आप सभी लोग, जो हमारा भूकंप है बेसिकली सिस्मोग्राफ जो होता है वो ग्राफ के फॉर्म पे बताता है आपका, और रिक्टर जो आपका स्केल होता है वो उसकी तीव्रता के बारे में आपका बताता है, ठीक है ना। ये ग्राफी निरूपण करता है और ये क्या करता है आपकी उसकी इंटेंसिटी को बताता है, आपको समझना है। चलिए अगला, भारहीनता होती है, बताइए वेटलेसनेस कब होता है भाई? वेटलेसनेस मतलब एक तरीके से भार खत्म हो जाए, भार खत्म हो जाए, वेट एक तरीके से खत्म हो जाए, बताइए। हाँ, वेट खत्म हो जाए। अच्छा, वेट बराबर क्या होता है भाई आपका? भार, या आप कह सकते हैं वेट। वेट क्या होता है भाई? भार, या जिसे कहते हैं वेट इज इक्वल टू क्या होता है भाई आपका? द्रव्यमान गुणित गुरुत्वीय त्वरण, mass into gravitational acceleration, mass into gravitational आपका एक्सेलरेशन, मतलब जो वेट होगा वो होगा आपका मास, और उसमें क्या करेंगे, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का हम इनटू कर देंगे। सपोज that अगर हम अर्थ के रिस्पेक्ट में बात करें तो भाई साहब मास मान लो 10 है, इसमें हम 9.8 का क्या करेंगे, इनटू करेंगे, तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, वेट निकल कर आ जाएगा। तो जब भी किसी भी ऑब्जेक्ट का कोई मास हो उसमें ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का हम इनटू करेंगे तो वेट निकलेगा। अब मास तो भाई साहब क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ये तो हमारा कांस्टेंट होगा, ये कहीं आपका बदलता नहीं है। लेकिन ये जो गुरुत्वीय त्वरण है ये अलग-अलग याद रखिएगा, पिंडों में ऑब्जेक्ट में अलग-अलग होता है, लेकिन जहां ऑब्जेक्ट ना हो वहां ये जीरो हो जाता है। तो वै-, वैक्यूम जो होगा, निर्वात जो होगा, जैसे मैंने कहा अंतरिक्ष, स्पेस, तो जो स्पेस होगा साथी आपका, जो अंतरिक्ष होगा, वहां पर आपका किसी भी प्रकार का ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन नहीं होगा, किसी भी प्रकार का ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन नहीं होगा, गुरुत्वीय त्वरण नहीं होगा। अब नहीं होगा तो क्या वेट निकालना पॉसिबल है? तो वहां पर क्या हो जाएगा, स्थिति क्या हो जाएगी आपकी, भारहीनता की स्थिति आ जाती है। तो जो हमारा बेसिकली क्या है, वैक्यूम वाला जो मामला है, निर्वात, जहां ना कोई कण हो, पार्टिकल हो, ना किसी प्रकार का मीडियम हो, वो कहलाता है हमारा क्या सर, वो है हमारा बेसिकली निर्वात। चलिए move to the next question. Kilowatt घंटा किसकी इकाई है? किलोवाट आवर्स जो है वो किसकी आपकी यूनिट है, बेसिकली आपके पावर की, एनर्जी की, इंपल्स की या हमारे फोर्स की। तो अगर हम बात करें तो किलोवाट और किलोवाट अगर हम और की आर की बात करते हैं, किलोवाट आवर की बात करते हैं, ठीक है जी, किलोवाट अगर हम बात करते हैं घंटे की, किलोवाट अगर हम घंटे की बात करते हैं, किलोवाट आवर्स की बात करते हैं, ये आपके एनर्जी की आपकी यूनिट है, एनर्जी या फिर आप कह सकते हैं ऊर्जा की आपकी क्या है साथी, इकाई है, ऊर्जा या आपकी एनर्जी की इकाई है। आंसर हमारा बी हो जाएगा जी, ठीक है ना। आंसर क्या होगा हमारा, बी हो जाएगा, आपको यहां पर समझना है, ठीक है ना।
अगर हम आवेग की बात करते हैं तो संवेग में परिवर्तन की दर, संवेग में परिवर्तन की दर, इंग्लिश में आपको मैं बता देता हूं, संवेग में परिवर्तन की जो दर होती है वो कहलाता है rate, rate of change in, rate of change in, rate of change in momentum, rate of change in momentum. जब मोमेंटम में आपका चेंज आए तो उसे इंपल्स कहते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है ना? चेंज इन मोमेंटम, मोमेंटम क्या है साथी, संवेग क्या है? तो याद रखिएगा जब हम बात करते हैं, आ, बात करते हैं मोमेंटम की, मोमेंटम, मोमेंटम की बात करते हैं तो सर ये बताइए मोमेंटम क्या है, संवेग क्या है? तो याद रखिएगा आप सभी लोग, mass into velocity, mass into velocity, mass into velocity मतलब हमारा जो द्रव्यमान होगा और जो वेग होगा उसका इंटू कर देंगे, तो द्रव्यमान और वेग का इंटू करने पे क्या मिलता है, संवेग मिलता है भाई। तो बेसिकली हमारा जो संवेग है, जो मोमेंटम है, वो क्या है, बेसिकली मास इंटू वेलोसिटी है। तो देखिए सबसे पहले आप बहुत अच्छे से समझो, मास और वेलोसिटी को इंटू करके हमने मोमेंटम निकाला और इस मोमेंटम में चेंज हो गया तो इंपल्स कहा। मेरी बात समझ में आ रही है ना? मेरी बात समझ में आ रही है ना? तो हमारा जो मोमेंटम है वो क्या है, बेसिकली मास और वेलोसिटी का इंटू करके हमने मोमेंटम निकाला और चेंज इन मोमेंटम को ही हम आवेग या इंपल्स कहेंगे। मामला क्लियर है क्या? कोई दिक्कत परेशानी? तो इस तरह से आपको यहां पर समझना है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना? अच्छा, फोर्स तो आप सभी को पता है, F is equal to क्या होगा साथी आपका, m इंटू क्या होगा, a होगा। बल बराबर द्रव्यमान गुणित त्वरण होता है, ये सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से हमें मिलता है, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से मिलता है, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से मिलता है। गति का जो दूसरा एक तरीके से आपका नियम है वहां से हमें ये मिलता है आपका, क्या मिलेगा भाई, F is equal to M A. चंद्रमा से किसी पिंड को पृथ्वी पर लाया जाए तो क्या होगा? What will happen if a body is brought from the moon to the earth. Moon से हम अर्थ में किसी ऑब्जेक्ट को या किसी आ, मतलब किसी भी हम चीज को लेकर आ रहे हैं, किसी भी याद रखिएगा ऑब्जेक्ट को हम कहां लेकर आ रहे हैं जी, किसी भी ऑब्जेक्ट को हम लोग कहां से, एक चंद्रमा से लेकर कहां आ रहे हैं, पृथ्वी पे। तो बेसिकली ये हमारा मून है और मून से अर्थ की तरफ हम किसी चीज को लेकर आ रहे हैं। ये क्या है हमारा बेसिकली अर्थ, और ये जो हमारा रेड है ये क्या है हमारा मून है। तो बेसिकली याद रखना है मून से हम अगर अर्थ की तरफ किसी भी ऑब्जेक्ट को लेकर आ रहे हैं, मान लो किसी भी हम एक ईंट के टुकड़े को लेकर आ रहे हैं सपोज that, तो बेसिकली क्या होगा, आपका जो मास है वो क्या हो जाएगा, घट जाएगा, मास बढ़ जाएगा, mass will decrease, mass will increase, mass, mass will remain unchange, the load will remain unchange. भार क्या होगा, अपरिवर्तित होगा, द्रव्यमान अपरिवर्तित होगा। बताइए जी।
अभी आंसर लगा रहे हैं द्रव्यमान बढ़ जाएगा। अरे भाई साहब हद है भाई, मतलब यार क्या बताओ, आंसू बस नहीं आए लेकिन बुरा बहुत लगा मुझे। मतलब यार तुम्हें मास और साथ ही साथ वेट में डिफरेंस नहीं पता है जरा सा भी। सबके सब आंसर लगा रहे हैं सर बी लगा दीजिए, इसी क्वेश्चन का लगा रहे हैं ना अभी, इसका तो नहीं लगा रहे हैं भाई, बी इसका ही लगा रहे हैं ना आप लोग। 27 का कुछ लोग सी लगाने लगे हैं अब। वैसे मास की जगह वेट होना चाहिए भाई, मास की जगह वेट होना चाहिए। अरे भैया मास अलग चीज है, वेट अलग चीज है, मेरी बात समझ रहे हो? मास और वेट में तुम्हें डिफरेंस नहीं पता। देखो मैं तुम्हें बताता हूं, अगर हम बात करते हैं द्रव्यमान की, मेरी बात समझना, द्रव्यमान या हम बात करते हैं मास की, ठीक है जी। इसके अलावा बात करते हैं अगर हम लोग किस चीज की, आपके भार की, वेट की, वेट की बात करते हैं। अगर हम बात करते हैं मास की, द्रव्यमान की, बेसिकली याद रखिएगा आपके, और वेट की अगर हम बात करते हैं तो भाई यहां पर आप लोग समझेंगे कि जो हमारा मास होता है वो हमेशा क्या होता है आपका, नियत होता है, जिसे कहते हैं कांस्टेंट, मतलब अपरिवर्तित, अनचेंज्ड। और ये होता है, ये याद रखिएगा आपका क्या हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है, ये परिवर्तित हो जाता है, ये आपका, ये चेंज होता है भाई। क्या होता है भाई आपका, चेंज होते रहता है, ये आपका बदलते रहता है। कैसे? जैसे अगर मैंने कहा कि किसी भी आ, किसी का मास कितना है आपका, टेन के जी है, टेन के जी मास है, द्रव्यमान है, तो ये जो द्रव्यमान होगा टेन के जी, ये हर जगह पर एक जैसा रहेगा, चाहे आप कहाँ लेकर चले जाओ, अर्थ में, अर्थ से मून में। जैसे मान लो तुम्हारे शरीर में दो सौ छह हड्डियां, ये तुम्हारा मास है, तो क्या चंद्रमा पे जाने पे दो सौ दस हो जाएंगी या कम हो जाएगी? नहीं सर, ये फिक्स रहेगा। दूसरी चीज, आंखें दो हैं, हाथ दो हैं, समझ गए मेरी बात ना? तो बॉडी के जो भी आपके क्या है बेसिकली याद रखिएगा, जो आपके बॉडी के जो भी आपके ऑर्गन्स हैं, जो भी जिनसे मिलकर आपका बॉडी बना है, वो सब क्या है, मास है। अब वेट जरूर चेंज होगा। क्यों वेट चेंज होगा? क्योंकि वेट जो होता है वो हर जगह पर अलग अलग होता है। वेट डिपेंड करता है स्मॉल जी पे, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पे, और गुरुत्वीय त्वरण हर पिंड का अलग अलग है। जैसे अर्थ का है 9.8 मीटर पर सेकेंड और मून का है वन बाय सिक्स, अर्थ का 9.6 है तो 9.6 अगर nine nine point sorry nine point eight metre per second है अगर स्मॉल जी, तो वैसे ही चंद्रमा का उसका, चंद्रमा पे जाने पे पृथ्वी का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसका छह गुना कम आपके चंद्रमा पे है। तो हमेशा जो एक तरीके से मास है भाई साहब, जो द्रव्यमान है वो अपरिवर्तित रहेगा।
अनचेंज, मास कभी नहीं बदलेगा जी। क्या नहीं बदलेगा? मास नहीं बदलेगा, केवल और केवल बदलेगा तो क्या बदलेगा? क्या बदलेगा जी? केवल जो चीज चेंज होगी वो है हमारा क्या, आप कह सकते हैं आपका वेट। मास कभी नहीं चेंज होगा। तो अगर आप चंद्रमा से आप पृथ्वी तक लाओगे तो मास नहीं बदलेगा, बाकी आपका एक तरीके से चीजें क्या होंगी साथी आपका, है ना, बाकी वेट वगैरह आपका चेंज वगैरह हो सकता है, ठीक है ना। चलो यहां पर बताएंगे जी, एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा है, इसका जल में भार कितना होगा? देखो उसने पहले ही कह दिया है कि जो बेसिकली गुब्बारा है, बलून है, वो भारहीन है। A weightless balloon, weightless balloon है, बलून पे कोई भार नहीं है, बलून पे कोई वेट नहीं। वेटलेस बलून जो है उसमें क्या हुआ है, contains 200 grams of water, its weight in water will be. तो वाटर पे इसका जो वजन होगा वो क्या होगा? पानी भरा हुआ है उसके अंदर और पानी को पानी में डाल रहे हो और बलून का कोई वजन है नहीं, तो पानी में इसका वजन जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा? क्योंकि भाई एक तरीके से आप बलून का कोई वजन नहीं है, बलून के अंदर पानी है और पानी को पानी में मिलाओगे तो जीरो ही होगा ना भाई। आंसर आपका ए हो जाएगा। समझ आई मेरी बात ना? चलो अगला, यदि 100 ग्राम चीनी को आधा लीटर पानी में मिलाकर एक असंतृप्त चीनी का घोल तैयार किया जाता है तो कौन सी भौतिक राशि नहीं बदलेगी? बताइए। Which of the following physical quantity will not change if an saturated sugar solution is prepared by adding 100 grams of sugar to and half liter of water? बताइए जी। कहा गया है कि आपने आधा 100 ग्राम चीनी को, आपने एक बीकर लिया, सबसे पहले आपने एक बीकर लिया हुआ है साथी, इसमें क्या लिया है आपने? वाटर लिया हुआ है बीकर में, आपने वाटर लिया हुआ है और ये वाटर जो बीकर में आपने लिया हुआ है ये कितना है जी? ये जो आपने वाटर लिया हुआ है कहां पर आपके बेसिकली बीकर के अंदर, तो बेसिकली इसमें आधा लीटर पानी है। ये बेसिकली याद रखना है हाफ लीटर क्या है साथी यहां पर? चल है, आधा लीटर आपका क्या है? पानी है, बिल्कुल ठीक है। और आपने क्या किया हुआ है? 100 ग्राम एक तरीके से चीनी को यहां पर ऐड किया हुआ है, 100 ग्राम्स किसे? शुगर को आपने ऐड ऑन किया है भाई, 100 ग्राम शुगर को आपने ऐड ऑन किया है, घोल दिया, अनसैचुरेटेड आपका एक तरीके से। बताओ भाई क्या नहीं बदलेगा? आपका जो मास है, आपका जो डेंसिटी है, आपका जो कंसंट्रेशन है, आपका जो आयतन है, वॉल्यूम है। बहुत शानदार, यहां पर आंसर आ रहा है वॉल्यूम आ रहा है भाई साहब, वॉल्यूम आ रहा है, तो वॉल्यूम आपका क्या होगा इसका? नहीं बदलेगा आयतन, क्योंकि साथी जो शक्कर है, आयतन का मतलब होता है स्पेस ऑक्यूपाइड करना, स्थान घेरना, स्थान घेरना, स्पेस को याद रखिएगा आप सभी लोग, ऑक्यूपाइड करना, स्पेस ऑक्यूपाइड करना, स्पेस ऑक्यूपाइड करना। तो जो हमारा वॉल्यूम है वो है हमारा स्पेस ऑक्यूपाइड करना। तो ये जो है आपका ये क्वांटिटी नहीं बदलेगी, बाकी इसका जो मास है वो आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, क्योंकि पानी में अगर शुगर ऐड करोगे तो मास विल इंक्रीज, क्योंकि शुगर और आपके पानी का मास ऐड ऑन होगा। घनत्व या आपका डेंसिटी, डेंसिटी मतलब होता है मॉलिक्यूल्स कितने पास पास है, तो डेंसिटी भी बढ़ जाएगी, थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, डेंसिटी बढ़ जाएगी, कंसंट्रेशन सांद्रता भी बढ़ जाएगी, बट जो एक तरीके से स्पेस ऑक्यूपाइड कर रहा है, जगह घेर रहा है, तो ना तो घटेगा ना तो बढ़ेगा, रिमेन अनचेंज्ड होगा। मतलब आंसर हमारा डी हो जाएगा आपका, आयतन will be the right answer. ठीक है जी, है ना। आयतन, आयतन को बेसिकली हमेशा आप कह सकते हैं M M cube. M M cube में हम सभी लोग क्या कहते हैं, मिलीमीटर क्यूब, मिलीमीटर क्यूब, है ना। मिलीमीटर क्यूब में हम लोग जब भी लिक्विड की बात करते हैं तो लिक्विड का जो वॉल्यूम होता है मिलीमीटर क्यूब में हम बताते हैं। मीटर क्यूब का मतलब होता है एक मीटर आपका लेंथ का, दूसरा आपका ब्रेथ का और तीसरी आपका हाइट का। तो मीटर मीटर मिलके मीटर क्यूब बना देते हैं, आपको समझना है। तो मीटर मीटर मीटर, ये लेंथ का, ये आपके ब्रेथ का और ये आपके हाइट का, ये आपका हाइट का। तो लेंथ, ब्रेथ और हाइट ये तीनों आपस में मिलते हैं और क्या बनाते हैं, समझ गए ना। चलो जी, एक बार सेशन को जल्दी से शेयर करके कहां पहुंचा देंगे साथियों, हम सभी लोग 150 प्लस की तरफ पहुंचाएंगे फटाफट। और यहां पर बताइए एक calorie is equal to dash joule. चलिए जी, और जल्दी से 150 की तरफ फटाफट। एक बार मुझे बताएंगे क्या होगा भाई, एक कैलोरी में कितने जूल आएंगे, फटाफट। 4.18 जूल, 3.51 जूल, 4.25 या 3.50। एक कैलोरी में जूल होंगे आपके 4.18 जूल, 4.18 जूल हो जाएंगे। आप सभी को यहां पर समझना है, ठीक है ना। और ये सारी की सारी जूल की बात करें, कैलोरी की बात करें, ऊर्जा को एक तरीके से रिप्रेजेंट करती हुई इकाइयां हैं। एनर्जी आप कह सकते हैं, ऊर्जा को क्या करती है ये रिप्रेजेंट करती हुई आपकी क्या है, इकाइयां हैं, आपकी यूनिट्स है। Move move to the next question. मानव रुधिर का पीएच मान बताइए। आपकी जो पीएच वैल्यू होती है हमारे मानव एक तरीके से आपके रक्त की, ह्यूमन जो हमारा ब्लड है उसकी पीएच वैल्यू जो होती है वो क्या होती है, एक बार मुझे बताएंगे। आपका 7.4, 6.4, 6.0 या नन ऑफ दीज। चलिए, हमारा जो ह्यूमन आप कह सकते हैं ब्लड है उसका पीएच वैल्यू, ह्यूमन ब्लड की पीएच वैल्यू 7.4 होती है, मतलब हल्का आपका क्षारीय, लाइट एल्काइन, हल्का क्षारीय होता है, लाइट एल्काइन नेचर का होता है। किस नेचर का होगा भाई? हमारे एल्काइन नेचर का। एल्काइन नेचर है हमारे ह्यूमन ब्लड का, एल्काइन नेचर हो जाएगा, 7.4 पीएच वैल्यू होगी। और 6.4 होगी हमारे मिल्क की, अगर हम बात करें दूध की, 6.0 यूरिन की होगी, मूत्र की होगी, नोट डाउन कीजिएगा। ये हमारी पीएच वैल्यू है। पीएच स्केल की अगर हम बात करें, पीएच स्केल की बात करें तो ये जो पीएच स्केल होगा, पीएच स्केल होगा, ये कौन देंगे भाई हमारे? सोरेन सोरेनसन, सोरेन सोरेनसन कौन देंगे? सोरेन सोरेनसन। याद रखिएगा 1909 में, 1909 में, 1909 में, 1909 में ये देंगे आपको, बहुत अच्छे से समझना है, 1909 में देंगे। और जो इन्होंने स्केल दिया हुआ था, जो इन्होंने स्केल दिया हुआ था, अगर मैं बात करूं स्केल की तो भाई साहब इसमें मिड में आपका 7 था और 7 से ऊपर जाने पर यहाँ पर 14 था, 7 से नीचे आने पे यहाँ पर कितना था, 1 था। और एग्जैक्ट आपकी जो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि 7 में क्या था आपका, न्यूट्रल था, न्यूट्रल आप कह सकते हैं उदासीन था भाई, उदासीन था हमारा, न्यूट्रल था। मोर देन 7 में क्या था आपका, क्षारीय था। मोर देन मोर देन 7 में आपका एल्काइन था। और याद रखिएगा लेस देन 7 में क्या था, लेस देन 7 में हमारा अम्लीय था, लेस देन 7 में हमारा बेसिकली याद रखिएगा एसिडिक था, एसिडिक था। ये आपको बहुत अच्छे से यहां पर समझना है। चलिए move to the next question. इमेंटी ज्वर नामक बीमारी में हृदय की कौन सी परत आपकी प्रभावित होती है? जो आपका एमिनेंट आप कह सकते हैं फीवर होता है, उसमें आपके हार्ट की, हार्ट की, ह्यूमन हार्ट की कौन सी लेयर आपकी प्रभावित होती है? चलिए जी 150 तक अभी आपने नहीं पहुंचाया, बहुत गलत है भाई साहब, बहुत नाइंसाफी है। फटाफट एक बार मुझे फटाफट बताएंगे, इमेंटी फीवर में आपके बेसिकली याद रखिएगा हार्ट की कौन सी लेयर आपकी प्रभावित होती है। तो जितने भी साथी यहाँ पर फटाफट बताने की कोशिश करेंगे जी, है ना। अच्छा, अगर मैं आपको हार्ट की लेयर्स की बात करूं, हार्ट की लेयर्स की बात करूं तो देखिए आपका ये ह्यूमन हार्ट है, मैंने आपको कई बार बताया हुआ भी है, ये आपका ह्यूमन हार्ट है। इस ह्यूमन हार्ट में आपकी 3 लेयर पाई जाएगी, आपकी आपकी दूसरी लेयर है और साथ ही साथ ये आपकी क्या है साथी, ये हमारी सेकेंड लेयर है, जो कि बेसिकली आप कह सकते हैं यहाँ आके काफ़ी ज़्यादा आपकी मोटी हो जाएगी। और बेसिकली ये आप कह सकते हैं ये आपकी थर्ड लेयर है। सबसे इंटरनल लेयर की बात करते हैं तो सबसे इंटरनल लेयर एंडोकार्डियम, एंडोकार्डियम, एंडोकार्डियम होगी। इंटरनल लेयर हमारी एंडोकार्डियम है। मिड लेयर की बात करते हैं तो मिड लेयर हमारी Myocardium, myocardium. Outer most layer की बात करते हैं, आउटर मोस्ट लेयर की बात करते हैं, endocardium, myocardium, epicardium, epicardium, epicardium. और कंबाइनली, कंबाइनली तीनों को हम कहेंगे पेरिकार्डियम। कंबाइनली क्या होगा हमारा, पेरिकार्डियम हो जाएगा। तो इस तरह से आपको यहां पर समझना है, एंडोकार्डियम आपकी इंटरनल लेयर है, फिर आपकी मायोकार्डियम है, देन फिर एपिकार्डियम है। तीनों लेयर को कंबाइनली हम पेरिकार्डियम कहेंगे। अब इसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, आप सभी लोगों को, कि जो हमारा एमएनटी आपका फीवर है उसमें हमारा जो बेसिकली क्या है, ब्रेन है, ओ सॉरी ह्यूमन हार्ट है, इसकी कौन सी लेयर सबसे ज़्यादा क्या होगी आपकी, एक तरीके से प्रभावित होगी, ठीक है ना। तो आई होप आप सभी लोग इसका आंसर मुझे बताएंगे। साथ ही साथ एक और क्वेश्चन आपको देता हूं, रक्त समूह निर्भर करता है, ब्लड ग्रुप डिपेंड्स ऑन। तो जो ब्लड ग्रुप होता है वो किस पर डिपेंड करता है, किन चीजों पर डिपेंड करता है, एक बार आप लोग मुझे बता देंगे, ठीक है जी। तो दो सवाल आपके लिए होमवर्क रहेंगे, एक हमारा ब्लड ग्रुप वाला क्वेश्चन रहेगा आपके लिए होमवर्क, जो बेसिकली पूछ रहा है कि हमारा जो ब्लड ग्रुप है किस चीज पर डिपेंड है, एंटीजन पर, एंटीबॉडीज पर, माइक्रोफेजेस पर या नन ऑफ दीज पर। तो ये आप लोगों को बताना है भाई, एंटीजन क्या है, एंटीबॉडी क्या है, माइक्रोफेजेस क्या है, इसका आंसर एक तो आप बता देंगे, और दूसरा हमारा ये एमएनटी फीवर वाला बताएंगे कि भाई अब मैंने आपको हार्ट की लेयर्स आपको बता दी हैं, कौन कौन सी लेयर है और किस बैग के अंदर आपका हार्ट बंद होता है, पेरिकार्डियम बैग के अंदर क्या होगा हमारा ह्यूमन हार्ट क्या होगा हमारा बंद पाया जाएगा। ओहो भाई साहब, तो पेरिकार्डियम के बैक के अंदर हमारा ह्यूमन हार्ट आपका बंद पाया जाएगा, ठीक है जी। तो इसका आंसर आप बता पाएंगे या नहीं बता पाएंगे, एक बार मुझे बता दीजिए। बता पाएंगे ना इसका आंसर बढ़िया तरीके से? बिल्कुल सर हम बता पाएंगे इसका आंसर। चलिए तो आज के लिए फिलहाल इतना ही कि स्क्रीन के सामने रहा, जल्दी से बताएंगे कि जो टीकाकरण है मेरे प्यारे मित्र उसकी शुरुआत किसने की थी। तो फटाफट यहां पर बताएंगे कि भाई साहब जो टीकाकरण थी उसकी शुरुआत किसने की थी आपके, फटाफट। चलिए जी, टीकाकरण की आपकी शुरुआत जो है वो आपकी किसने की थी यहां पर मुझे बता देंगे। और आशा करता हूं आप सभी लोग बेहतर होंगे, उम्दा होंगे और जबरदस्त तरीके से अपनी तैयारी को कर रहे होंगे। टीकाकरण की शुरुआत करने वाले व्यक्ति कौन थे आपके? वैक्सीनेशन को स्टार्ट किसने किया था? जोनास ई सॉल्क ने, एडवर्ड जेनर ने, पॉल मुलर ने या फिर साथी रॉबर्ट फ्रोस्ट ने। चलिए अगर हम बात करते हैं वैक्सीनेशन की, ठीक है ना, किसी भी डिजीज या बीमारी से बचने के लिए एक तरीके से टीकाकरण का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे क्या होगा साथी, वो डिजीज हमें दोबारा ना हो। आंसर बी आ रहा है, बिल्कुल ठीक है, कोई याद रखिएगा कोई गलत कर ही नहीं सकता आपका आंसर एडवर्ड जेनर, बिल्कुल ठीक है। <clears throat> अगर हम एडवर्ड जेनर की बात करते हैं भाई, तो एडवर्ड जेनर की अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली इन्होंने चेचक, ठीक है ना, स्मॉल पॉक्स के वैक्सीनेशन की आपकी खोज की थी, चेचक के टीके की खोज की थी जी, चेचक के टीके की आपकी डिस्कवरी की थी, स्मॉल पॉक्स, स्मॉल पॉक्स की याद रखिएगा इन्होंने वैक्सीनेशन, स्मॉल पॉक्स की वैक्सीनेशन की इन्होंने डिस्कवरी की। स्मॉल पॉक्स वैक्सीनेशन की आपकी डिस्कवरी की, जो कि बेसिकली किससे होगा भाई, आप कह सकते हैं वेरिओला वायरस से होगा। वेरिओला वायरस किससे होगा जी हमारा, वेरिओला वायरस। तो वेरिओला वायरस जो है साथी आप सभी को यहां पर पता होना चाहिए, कॉज करता है आपका स्मॉल पॉक्स, और पूरे शरीर में लाल रंग के दाने आपके आ जाते हैं। ठीक है जी, तो इस तरह से आपका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, एडवर्ड जेनर हो जाएगा भाई, एडवर्ड जेनर हो जाएगा, एकदम बढ़िया, एडवर्ड जेनर। चलिए move to the next question, अगले सवाल की तरफ चलते हैं भाई। निम्न में से कौन सी व्याधि आनुवांशिक है? इनमें से कौन सी बेसिकली जो डिजीज है वो आपकी जेनेटिक है। जेनेटिक डिजीज की अगर हम बात करें तो जेनेटिक डिजीज हमारे बेसिकली, जेनेटिक का मतलब होता है जो डिजीज हमारे जीन के अंदर उपस्थित हो, आप सभी को समझना है, बेसिकली जीन के अंदर प्रेजेंट हो और थ्रू दी क्रोमोसोम, क्रोमोसोम के माध्यम से, क्रोमोसोम्स के माध्यम से, है ना, बाय दी क्रोमोसोम एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में आपके ट्रांसमिट हो, क्या कहलाती है, जेनेटिक डिजीज कहलाती है, हेरिडिटरी डिजीज कहलाती है। कौन सी जेनेटिक डिजीज है? आंसर बड़ा ही एक तरीके से आसान है, क्या होगा आंसर जेनेटिक डिजीज का? सेकंड का ए आंसर लगा रहे हैं यहां पर हमारे रिंकू जी आंसर लगा रहे हैं, अंकिता, सपना, सरिता, सभी लोग आंसर, सुमन बहुत शानदार जी, एकदम बढ़िया आंसर हीमोफीलिया लगा रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, हीमोफीलिया जो डिजीज होता है इसे रॉयल डिजीज कहते हैं मेरे मित्रों, नोट डाउन कीजिएगा, रॉयल डिजीज कहते हैं, रॉयल डिसीज कहते हैं। क्यों कहते हैं जी रॉयल डिसीज? क्योंकि ब्रिटेन की जो हमारी महारानी है, ब्रिटेन की महारानी में सबसे पहले ये डिजीज देखने को मिला हुआ था और बेसिकली रक्त का थक्का नहीं जमता है, रक्त का थक्का ना जमना, रक्त का थक्का ना जमना, बेसिकली याद रखिएगा डजंट क्लॉट ब्लड, तो याद रखिएगा ब्लड क्लॉटिंग आपकी नहीं होती है साथ ही does not clot blood, basically चोट लगने पर जो हमारा बेसिकली थक्का बन जाता है वो इस बीमारी में आपका नहीं बनता है। तो ये क्या है, हमारी हीमोफीलिया डिजीज है। हीमोफीलिया डिजीज की बात करें तो जब हीमोफीलिया डिजीज की वजह से ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होती है तो इसे क्या कहा जाता है, हेमोरेज डिजीज कहा जाता है, हेमोरेज डिजीज कहा जाता है, हेमोरेज डिजीज या हेमोरेज डिजीज करके इसे हम कहते हैं। ये बेसिकली क्या है आपका हेमोरेज डिजीज, ये क्या है बेसिकली, अगर क्या हो आपका ब्लड की क्लॉटिंग ना हो, ठीक है ना, जब आनुवांशिक रूप से जन्म से ही किसी बच्चे को चोट लगती है और रक्त का थक्का नहीं जम पा रहा है तो उसे क्या कहते हैं साथी आपका हेमोरेज डिजीज कहते हैं। टायरोसिनेज एंजाइम की वजह से होता है।
लिख लेंगे जी, टायरोसिनेज, टायरोसिनेज, टायरोसिनेज जो हमारा एंजाइम होगा वो इस चीज के लिए क्या होगा, हमारा जिम्मेदार होगा। ये एक्स्ट्रा फैक्ट लिख लीजिएगा, टायरोसिनेज। बाकी ट्यूबरक्लोसिस बात करें, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस आपके बैक्टीरियल डिजीज है, आपका बैक्टीरिया से होता है जिसे कहते हैं जीवाणु। कैंसर बेसिकली याद रखिएगा अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन से होता है, uncontrolled, uncontrolled, uncontrolled cell division से होगा भाई, अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन से, अनियमित आप कह सकते हैं कोशा विभाजन से होगा। और पेचिस की अगर हम बात करें पैरासाइट से होगा जी, ये पैरासाइट से होगा। और पैरासाइट में भी कौन हमारा, अमीबा, अमीबा किससे होगा साथी आपका, अमीबा से होगा। चलिए move to the next question. जीव के क्लोन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सही है? आपने देखा होगा कि जो क्लोन वगैरह तैयार किए जाते हैं ना, क्लोन वगैरह तैयार किए जाते हैं, क्लोन में माता पिता दोनों के लक्षण पाए जाते हैं। क्लोन अलैंगिक विधि से उत्पन्न किया जाता है। एक समान जुड़वा एक ही जीव के क्लोन होते हैं, एक जीव के दो क्लोन एक समान नहीं होते हैं। बताइए, clones have traits of both, traits of both parent, clone is produced by asexual method, identical twins are <clears throat> clones of the same organism, two clones of an organism are not alike. यहां पर बताना है कि भाई साहब क्लोन के संबंध में कौन सा कथन आपका सही है, एकदम करेक्ट है, आपको बताना है। चलिए, तो बेसिकली क्लोन की अगर हम बात करें तो ये आपके एसेक्सुअल आप कह सकते हैं मेथड से आपका प्राप्त किए जाते हैं बिना किसी भी लैंगिक विधि के, अलैंगिक विधि के द्वारा, है ना। लैंगिक विधि यहां पर प्रयोग नहीं होगी, अलैंगिक विधि आपके प्रयोग होगी, एसेक्सुअल आपका मेथड यहां पर यूज होगा। आंसर हमारा क्या हो जाएगा जी? आंसर हमारा सी नहीं आएगा यार, सी नहीं आएगा भाई, सी नहीं आएगा। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हमारा हो जाएगा आपका बी, ठीक है। चलिए move to the next question भाई। जीवों में अनुवांशिक लक्षण संतान में लाए जाते हैं राइबोसोम द्वारा, क्रोमोसोम द्वारा, प्लाज्मा के द्वारा, लाइसोसोम द्वारा। जल्दी पांच सेकंड का टाइम है, आप लोग फटाफट बताएंगे। जेनेटिक कैरेक्टर्स किसके द्वारा लेके एक तरीके से लाए जाते हैं। देखिए मतलब यहां पर याद रखिएगा अस्सी नब्बे बच्चे लाइक लाइव हैं लेकिन लाइक नहीं किया हुआ है ना भाई साहब। जल्दी से एक बारी फटाफट सेशन को लाइक कर देंगे जी। यहां पर आंसर बी आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। अगर हम जेनेटिक कैरेक्टर्स की बात करते हैं तो वो क्रोमोसोम, क्रोमोसोम जिसे कहते हैं हम सभी लोग गुणसूत्र, क्या कहते हैं साथी हम सभी लोग? गुणसूत्र कहते हैं साथी आप सभी लोग, क्या कहते हैं हमारा गुणसूत्र कहते हैं। तो जो गुणसूत्र होता है उसके द्वारा क्या करता है भाई साहब, आपका क्रोमोसोम ही आपका डिवाइड होता है और जेनेटिक एक तरीके से आप कह सकते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ले जाने का एक कार्य करता है। प्लाज्मा, राइबोसोम, लाइसोसोम आपका नहीं होगा। अच्छा, अगर हम राइबोसोम की बात करते हैं तो यहां पर तो आपका प्रोटीन, प्रोटीन सिंथेसिस होगा भाई साहब, प्रोटीन सिंथेसिस या हम कह सकते हैं प्रोटीन का क्या होगा भाई आपका संश्लेषण होगा, प्रोटीन का आपका संश्लेषण हो जाएगा, सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन हो जाएगा, मतलब अमाइनो अम्लों को प्रोटीन में बदला जाएगा। ये प्रोसेस क्या कहलाएगी जी आपका अनुवादन कहलाएगी।
अनुवादन कहलाएगी, जिसे हम सभी लोग ट्रांसलेशन कहते हैं भाई, ट्रांसलेशन कहते हैं। अगर हम बात करते हैं प्लाज्मा के अंदर, जो प्लाज्मा है हमारा, ठीक है ना, जो प्लाज्मा है तो रक्त का जो एक तरीके से आप कह सकते हैं जो 55% जो क्या होता है आपका भाग होता है, वो हमारा क्या होता है भाई, एक तरीके से प्लाज्मा होता है। लाइसोसोम को कहा जाता है आपका suicidal bag of cell, suicidal bag of cell कहा जाएगा, आत्महत्या की थैली कहा जाएगा, कोशिका के आत्महत्या की थैली, कोशिका के आत्महत्या की थैली कहा जाएगा, क्योंकि यहां पर बेसिकली आपके 24 टाइप्स के, 24 टाइप्स के आपके एंजाइम्स पाए जाते हैं। 24 टाइप के एंजाइम, उनमें सबसे प्रमुख होता है हाइड्रोलिटिक, हाइड्रो, हाइड्रोलिटिक, उनमें सबसे प्रमुख क्या होता है जी हमारा हाइड्रोलिटिक होता है। तो हाइड्रोलिटिक एंजाइम क्या करता है, यही क्या करता है, चीजों को क्या करेगा बेसिकली नष्ट करेगा। चलिए move to the next question, लिखते जाइएगा। मेंडल ने अपने प्रयोग मटर के पौधे पर ही क्यों किए? क्योंकि देखिए जेनेटिक वाला जो हमारा, जेनेटिक्स वाला जो हमारा बेसिकली याद रखिएगा चैप्टर है, वहां से क्वेश्चंस आएंगे, तो मेंडल के आपके क्वेश्चन बिल्कुल याद रखिएगा बनना तय है, और लाइक जो करेगा उससे ही मेंडल के क्वेश्चंस आपके याद रखिएगा बन पाएंगे। तो एक बार मुझे बता दीजिए कि जो मेंडल साहब थे, अच्छा मेंडल को क्या कहा जाता है? सो सर, इनका पूरा नाम है sir Gregor John Mendel, sir Gregor John Mendel नाम है, सर ग्रेगर जॉन मेंडल है। तो सर ग्रेगर जॉन मेंडल ने क्या किया हुआ था भाई? सर ग्रेगर जॉन मेंडल ने बेसिकली एक तरीके से आनुवांशिकता से संबंधित आपके नियम दिए हुए थे। आनुवांशिकता, आनुवांशिकता जिसे कहते हैं हम सभी लोग जेनेटिक्स, जेनेटिक्स से रिलेटेड आपके नियम दिए हुए थे। और मटर के पौधे पर ही उन्होंने क्यों एक्सपेरिमेंट किया मुझे बता देंगे जी, ठीक है ना। तो बेसिकली यहां पर आंसर क्या हो जाएगा जी, आंसर बी लगा रहे हैं कि मटर के पौधे में प्राकृतिक रूप से परपरागण हो, इसका कारण नहीं है। बेसिकली याद रखना मटर के पौधे की सुलभता के कारण, एक तरीके से ड्यू टू दी ऐसे ड्यू टू दी accessibility of pea plant, तो बेसिकली उसकी सुलभता के कारण। अगर हम मटर की बात करते हैं साथी, मटर की बात करते हैं, मटर की बात करते हैं तो मटर का बेसिकली आपका बॉटनिकल नेम क्या है, पाइसम सटाइवम, पाइसम सटाइवम है, पाइसम सटाइवम है, पाइसम सटाइवम है। और बेसिकली याद रखिएगा आपका ये जो ग्रेगर जॉन मेंडल साहब थे, क्या थे भाई साहब आपका, इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था ऑस्ट्रिया में। ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया में एक जगह है आपका ब्रून, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया में ब्रून में, और ये पादरी थे, इन्होंने मटर के आपके प्लांट में एक्सपेरिमेंट किए थे। आनुवांशिकता के जनन, जनक के रूप में आपका कौन विख्यात है, चलिए बताइए।
आनुवांशिकता का जनक ये मेंडल है भाई, ये मेंडल है। चलिए मेंडल है, बताइए आपका genetic, father of genetics, father of genetics या फादर ऑफ हेरिडिटी। चलिए क्या होगा जी आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? फादर ऑफ जेनेटिक्स क्या हो जाएगा? तो भैया यहां पर आ जाएगा आपका ग्रेगर जॉन मेंडल। क्या हो जाएंगे जी आपके? ग्रेगर जॉन आपके मेंडल हो जाएंगे। मटर के पौधे पर इन्होंने प्रयोग किया और ये बताने की कोशिश की किस तरीके से कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स आगे जाते हैं और कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स आगे नहीं जाते हैं। मेंडल का आनुवंशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित था? Mendel's theory of heredity is based on, जो मेंडल ने आपकी जो हेरिडिटी की थ्योरी दी थी कि जैसे माता पिता के जैसे हूबहू हम दिखते हैं, उनके कैरेक्टर्स हमारे मतलब पास आते हैं, तो बेसिकली उसका जो सिद्धांत था आनुवंशिकता का वो किस पर आपका क्या था, डिपेंड था, किस पर डिपेंड था? तो बेसिकली वो किस पर डिपेंड था? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पर डिपेंड था, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन लैंगिक याद रखिएगा जनन के बिना कैरेक्टर्स एक आप कह सकते हैं ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में आपके नहीं पहुंच पाते। आप सभी को पता है कि देखिए ये आपके मदर है, ये फादर है। मदर में लास्ट क्रोमोसोम होता है आपका एक्स एक्स और फादर में होता है एक्स वाई। ये मैं बात कर रहा हूं ट्वेंटी थर्ड पेयर की, ये मैं बात कर रहा हूं ट्वेंटी थर्ड पेयर की, ट्वेंटी थर्ड याद रखिएगा आप सभी लोग, पेयर की बात कर रहा हूं, <clears throat> तेईसवीं जोड़ी की बात कर रहा हूं। तो यहां पर क्या है एक्स एक्स है और यहां पर क्या है भाई आपका एक्स वाई है। अगर मैं बात कर रहा हूं किस चीज की, आपके बेसिकली आनुवांशिक रूप से लड़का होगा या लड़की, तो इधर से एक्स और इधर से एक्स अगर आ रहा है तो भाई यहां पर एक्स एक्स हो जाएगा, इधर से एक्स और इधर से वाई आ रहा है तो भाई एक्स वाई हो जाएगा। फिर फिर सेकंड कंडीशन जो होगी, यहां से एक्स और यहां से एक्स आ रहा है तो क्या होगा जी, यहां पर आपका एक्स एक्स हो जाएगा, और यहां से एक्स और यहां से आपका वाई आ रहा है तो एक्स वाई हो जाएगा। तो जहां जहां एक्स वाई है भाई सब, जहां जहां आपका एक्स वाई है, एक्स वाई है वो क्या होगा हमारा मेल होगा, जहां जहां हमारा एक्स वाई है। और जहां जहां मेरे प्यारे मित्र आपका एक्स एक्स है, एक्स एक्स है, वो क्या होगा जी हमारा, वो हमारा फीमेल होगा। तो इस तरह से आपको यहां पर समझना है कि ये क्या है, बेसिकली एक तरीके से सेक्स डिटर्मिनेशन है जो कि आपका किया जाता है। चलिए move to the next question. निम्न में से कौन सी बीमारी एक उत्परिवर्ती जीन के कारण होती है? बताइए। एक तरीके से जीन में अगर डिसऑर्डर आता है तो कौन सी डिजीज हो जाएगी? Haemophilia, sickle cell anaemia, thalassaemia और ऑल ऑफ द अबव. मतलब एक तरीके से कुल मिला के बात आ रही है कि जीन में डिसऑर्डर आना मतलब जेनेटिक डिजीज। मतलब अगर आपसे डायरेक्टली पूछ ले कि इनमें से बताओ आनुवांशिक रोग कौन सा है, जेनेटिक डिजीज कौन सी है, या आपसे पूछ ले कि जीन में डिसऑर्डर आ जाए, जीन के अंदर कोई किसी प्रकार का बदलाव आ जाए तो कौन सी डिजीज होगी, तो जेनेटिक डिजीज होंगी। यहां पर बता दो कौन सी आपकी याद रखिएगा जेनेटिक है। सर हमने देखा है हीमोफीलिया बेसिकली जेनेटिक है, सिकल सेल एनीमिया भी जेनेटिक है और सर थैलीसीमिया भी जेनेटिक है। मतलब आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। सर तीनों में मुझे बता दीजिए क्या क्या होगा। बिल्कुल बताता हूं। देखो हीमोफीलिया बेसिकली रॉयल डिजीज कही जाएगी, ब्रिटेन की महारानी में हुई थी, ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होगी।
ब्लड क्लॉटिंग में क्या हो जाएगी, आपकी समस्या हो जाएगी, है ना। रक्त थक्का, रक्त का बेसिकली याद रखिएगा आप सभी लोग, थक्का नहीं जमेगा, रक्त का थक्का नहीं जमता है, ब्लड की क्लॉटिंग इधर नहीं होती है भाई साहब। मैंने आपको बताया था टायरोसिनेज एंजाइम की कमी के कारण होता है सिकल सेल एनीमिया। भाई साहब आरबीसी जो होता है वो बेसिकली कैसा हो जाता है, हंसियाकार हो जाता है, हंसियाकार हो जाता है, मतलब आरबीसी बेसिकली कुछ इस तरीके का हो जाता है। तो बेसिकली उसका जो साइज है आरबीसी का वो कैसा हो जाता है आपका, अर्धचंद्राकार हो जाता है, शेप जो हो जाता है। तो ऑक्सीजन प्रॉपर क्वांटिटी में ऑक्सीजन आपका आरबीसी हमारा नहीं ले पाता, तो फिर प्रॉब्लम है भाई। थैलेसीमिया में भाई साहब रक्त का निर्माण रुक जाता है, रक्त का निर्माण याद रखिएगा आप सभी लोग, निर्माण नहीं होता। मतलब सर जैसे हमारे शरीर में जो क्या है बोन मैरो है, वो हमारे क्या करती है, आरबीसी को बनाती रहती है, बनाती रहती है। लेकिन जो जिन बच्चों में थैलीसीमिया होगा उनमें जन्म से ही, बचपन से ही ब्लड नहीं बनेगा। तो फिर सर ब्लड नहीं बन रहा है मतलब वो कितना भी खा ले पी ले ब्लड नहीं बनेगा, because of वो बेसिकली बोन मैरो में थैलीसीमिया से क्या है वो बच्चे आपके ग्रसित हैं। अच्छा, ऐसे बच्चों को क्या किया जाएगा भाई, तो भाई दूसरे व्यक्ति का ब्लड आपका मतलब एक तरीके से दिया जाएगा, मतलब वो जीवन भर दूसरे के शरीर से ब्लड लेंगे तब जीवित रहेंगे। मतलब सर इतना भयंकर, बिल्कुल जी। ये आपका आरबीसी हंसियाकार हो जाता है आपका, हीमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं बनता है। अच्छा, एक मजे की बात है, सिकल सेल एनीमिया की बात करते हैं तो याद रखिएगा मलेरिया नहीं होगा, ऐसे लोगों को मलेरिया नहीं होता है, मलेरिया नहीं होता है। सर क्यों नहीं होता है? सिकल सेल एनीमिया होगा तो अच्छी बात है सर, सिकल सेल एनीमिया हो जाने तो मलेरिया नहीं होगा। अच्छा क्यों नहीं होगा? क्योंकि बेसिकली मान लो आरबीसी आपका सिकल सेल का हो गया, सिकल सेल मतलब आपका अर्धचंद्राकार इस तरीके से है। अब एक बात बताओ, अगर मलेरिया होना है तो मलेरिया के लिए जिम्मेदार क्या है? तो सर यह हमारा आरबीसी है, आरबीसी के अंदर कौन एंटर करेगा आपका मलेरिया का परजीवी प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स एंटर करेगा भाई, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स हमारा एंटर करेगा। कौन एंटर करेगा जी? प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स। तो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स क्या करेगा, इसके अंदर एंटर करेगा और यहां पर ही वो क्या करेगा साथी, अपने आप को बेसिकली न्यूट्रिएंट्स लेगा इस आरबीसी से, अपने आप को एक तरीके से एक तरीके से ग्रो करेगा। तो अब आरबीसी सपोज that मान लो अर्धचंद्राकार हो, तो इसके अंदर प्लाज्मोडियम जाकर रह पाएगा क्या? नहीं रह पाएगा। प्लाज्मोडियम को न्यूट्रिएंट्स मिल जाएंगे क्या जितने नॉर्मल आरबीसी से मिलते थे? नहीं मिल पाएंगे, तो मलेरिया नहीं होगा। क्योंकि मलेरिया के पैरासाइट को पनपने के लिए, उससे न्यूट्रिएंट्स देने के लिए हमारा आरबीसी उस लायक ही नहीं बचेगा, क्योंकि सिकल सेल में उसका साइज और ज्यादा छोटा हो जाएगा, मलेरिया का पैरासाइट वहां पर एग्जिस्ट ही नहीं कर पाएगा। That's why आपको यहां पर समझना है चीजें, मतलब ये सारी चीजें भाई सब पूछी जाती हैं कि बताओ जरा कि मलेरिया उन जगहों पर एक तरीके से एक वरदान है जहां पर सिकल सेल एनीमिया होता है, because of क्यों है आपको बताना रहता है। क्रोमोसोम की संरचना में आपका भाग लेते हैं, बताइए क्रोमोसोम की संरचना में आपका कौन भाग लेते हैं? डीएनए एवं प्रोटीन, प्रोटीन एवं कार्बोहाइड्रेट, आरएनए एवं प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट, बताइए आपके क्रोमोसोम। और मैंने 50 बार तुम्हें क्रोमोसोम के बारे में बता दिया है, पूरा स्ट्रक्चर बता दिया है, बार बार नहीं बताऊंगा। क्रोमोसोम का जो सबसे बाहरी बाहरी आवरण होता है, आउटर मोस्ट एक तरीके से क्या होती है, लेयर होती है, बाहरी आवरण, आउटर आउटर मोस्ट जो क्या होती है, लेयर होती है, वो क्या कहलाती है हमारी पेलिकल। पेलिकल क्या कहलाएगी जी हमारा, पेलिकल कहलाएगी। तो आउटर मोस्ट लेयर जो है वो हमारी क्या होगी, पेलिकल होगी। सबसे अपर पार्ट जो आपके क्रोमोसोम का होगा भाई, आपका अपर पार्ट होगा, अपर पार्ट होगा, ऊपरी भाग होगा जी, जो आपका ऊपरी भाग होगा, आपका अपर पार्ट होगा, वो क्या कहलाएगा आपका टीलोमियर। अपर पार्ट हमारा टीलोमियर कहलाएगा भाई, क्या कहलाएगा जी हमारा टीलोमियर। तो टीलोमियर्स, टीलोमियर्स जो है upper part of the chromosome कहलाएगा। अब बताओ क्रोमोसोम का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें कौन-कौन से आपके बेसिकली स्ट्रक्चर आपके पार्टिसिपेट करते हैं, तो आरएनए और क्या, सॉरी डीएनए और क्या हो जाएगा साथी हमारा प्रोटीन हो जाएगा। तो DNA and protein will be the right answer, DNA और protein will be the right answer. Answer हो जाएगा डीएनए और प्रोटीन, एकदम बढ़िया भाई सब। अच्छा प्रोटीन में भी सुन लो, प्रोटीन में भी कौन सा protein, histone protein, histone protein, mainly histone protein. अब हिस्टोन प्रोटीन क्या होता है, कितने टाइप का होता है, ये सब मैं आपको बताऊंगा, है ना। अब एक मैराथन क्लास मैंने रखी हुई है आपकी, कब, संडे को सुबह सात बजे से, तो याद रखिएगा संडे, संडे याद रखना है सात ए एम से हमारी जो मैराथन क्लास है वो आपकी क्या है साथी, लगने वाली है। तो सुबह याद रखिएगा सात बजे से संडे को आपको जुड़ना है इस धमाकेदार क्लास के साथ। यकीन मानिए बहुत जबरदस्त, बहुत धमाकेदार तरीके से आपको मैं चीजें यहां पर करा दूंगा, ठीक है। चलिए जी अगला, जैव विकास में उत्परिवर्तनों का महत्व क्या होता है, the importance of mutation, mutation in bio evaluation. तो बायो इवैल्यूएशन की बात करेंगे जो क्या होगा, जैव विकास होगा। तो जीव का जो विकास होता है उसमें उत्परिवर्तन, म्यूटेशन की आपकी भूमिका के बारे में बेसिकली याद रखिएगा पूछा जा रहा है। तो बताइए आनुवांशिक विभिन्नताएं आती हैं, जननिक अलगाव होता है, जननिक पुनर्सम्मिश्रण होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जब भी बात करते हैं म्यूटेशन की, तो म्यूटेशन की बात करते हैं उत्परिवर्तन, इसके लिए जाना जाता है हुगो डी ब्रीच को। किसे जाना जाता है भाई हमारे हुगो डी, याद रखिएगा आप सभी लोग ब्रीच, हुगो डी ब्रीच को जाना जाता है भाई, आपको समझना है। और यहां पर क्या होता है, जेनेटिक वेरिएशंस आ जाते हैं भाई। जैसे आपने देखा होगा कि कोरोना का नया वेरिएंट आया हुआ है, तो एक्चुअल में म्यूटेशन होता क्या है, म्यूटेंट होता क्या है, म्यूटेशन होता क्या है? ये हमारा क्रोमोसोम है और क्रोमोसोम में पाए जाते हैं जीन। तो जीन की क्या होती है, कोडिंग होती है भाई साहब। उस कोडिंग में जब क्या होता है, बदलाव हो जाता है, उसके सीक्वेंस में बदलाव हो जाता है, तो उसे कहते हैं म्यूटेशन। तो म्यूटेशन का मतलब होता है क्रोमोसोम की सरफेस पर प्रेजेंट आपके क्या साथी, आपके जीन की जो सीक्वेंसिंग है उसमें आपका बदलाव हो जाना, यह कहलाता है। नोट डाउन कीजिएगा। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। डार्विनवाद की सबसे बड़ी कमजोरी इनमें से किसकी व्याख्या की कमी थी? इंपॉर्टेंट है जी, डार्विनवाद से आपका सवाल बिल्कुल आएगा। तो बताइए द बिगेस्ट वीकनेस या biggest drawback of Darwinism was the lack of explanation of which these प्रचुर संतानो संतानोत्पत्ति, विभिन्नताएं, योग्यतम की उत्तरजीविता या जीवन संघर्ष। चलिए बताएंगे जी क्या होगा भाई यहां पर आपका डार्विनवाद की जो बेसिकली याद रखिएगा एक तरीके से कमजोरी थी, क्या था आप लोग फटाफट बताइए, जितने भी साथी हैं फटाफट। हाँ भाई हुगो डी ब्रीज अलग चीज है भाई, हुगो डी ब्रीज आपका हो चुका है ना, हुगो डी ब्रीज आपका हो चुका है, ठीक है ना। चलिए यहां पर बताएंगे भाई, तो फटाफट बता दो क्या होगा जी। ठीक है, तो जितने भी मेरे प्यारे मित्र हैं यहां पर फटाफट फटाफट क्या करेंगे भाई, आंसर बताने की कोशिश करेंगे। चलो जी फटाफट बताएंगे। डी आंसर आ रहा है भाई सब, जीवन संघर्ष, तो बिल्कुल ठीक है, लाइफ स्ट्रगल यहां पर आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं जी। एनडीआरआई करनाल हरियाणा के वैज्ञानिकों ने निम्नलिखित में से किस जानवर का दूसरा क्लोन विकसित किया? बताइए जी। एक तरीके से जो आपका एनडीआरई करनाल हरियाणा है, उन्होंने याद रखिएगा आप सभी लोग किस जानवर का एक तरीके से दूसरा एक क्लोन क्या हुआ है आपका विकसित किया है, मुझे बताएंगे जी। आईयूपीएसी नेम दिखा दीजिए भाई, मैं बिल्कुल आईयूपीएसी नेम करा दूंगा, लेकिन एक वादा करो कि तुम भागोगे नहीं, बस तुम याद रखिएगा संयम से वो क्लास देखोगे, मैं बिल्कुल आईयूपीएसी नाम करा दूंगा, ठीक है ना। फटाफट, ठीक है ना।
ठीक है ना। तुम बस एक बात बता दो कि तुम रेगुलर क्लास में रहोगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर हो जाएगा गाय, इन्होंने क्या किया हुआ था आपका, गाय का एक तरीके से क्लोन तैयार किया है। उत्परिवर्तनवाद का प्रतिपादन किसने किया था, बताइए। उत्परिवर्तनवाद जो हमारा क्या है बेसिकली आपका म्यूटेनिज्म जो है, उत्परिवर्तनवाद या म्यूटेशन का एक तरीके से जो आ, सिस्टम है वो कौन लेकर आए थे। तो जितने भी मेरे प्यारे मित्र हैं फटाफट आंसर करेंगे कि भाई साहब जो उत्परिवर्तनवाद है, और आईयूपीएसी नेम बिल्कुल आपका हो जाएगा, बस थोड़ा सा आप लोग क्या करेंगे, सब्र रखेंगे। अगर आप लोगों ने कहा कि ठीक है सर आप कराइए, हम प्रॉपर क्लास को देखेंगे, ठीक है ना, तो बिल्कुल आज सुबह सात बजे वाली क्लास बिल्कुल हुई है। तुम ये क्यों सोच लेते हो कि क्लासेस नहीं होंगी, एकदम हुई है। दो हज़ार बच्चों ने वो क्लास देख भी ली है और नोट्स भी बना लिए हैं। और बोलो भाई साहब, दो ढाई हजार बच्चों ने क्लास देख भी ली है, नोट्स भी बना लिए हैं, और आप ये पूछ रहे हैं कि क्लास हुई है नहीं हुई है। भाई साहब सुबह उठो, चैनल पे आओ, मैं तुम्हें लाइव मिलूंगा। केवल शनिवार छोड़कर बाकी प्रॉपर रोज सुबह सात बजे क्लास चलती है। सैटरडे क्यों नहीं चलती? क्योंकि उस दिन सभी टीचर्स की मैराथन होती है, तो कुछ टीचर्स की मैराथन हमारी शनिवार को है, कुछ की रविवार को है। मैं चैनल पे सुबह सात बजे आपको मिलूंगा, ये बात तय है। चाहे तुम साथी आओ या ना आओ, मैं तुम्हें चैनल पे सुबह सात बजे मिल जाऊंगा और बढ़िया तरीके से पढ़ाता हुआ ए वन कॉन्टेंट के साथ। दिन की शुरुआत बेहतर करना चाहते हो, सिलेक्शन ओरिएंटेड पढ़ना चाहते हो, सुबह सात बजे से लगातार नौ बजे तक दो घंटे तुम्हारे साथ जुड़ता हूं, ज्ञान की बातें होती हैं एकदम बढ़िया तरीके से, तो बिल्कुल जुड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा जी आपका, डी ब्रीज हो जाएगा। हुगो डी ब्रीज इनका नाम है, है ना। अच्छा, लैमार्क की बात करते हैं तो लैमार्क ने बेसिकली जो हमारा बायोलॉजी वर्ड दिया था, इन्होंने क्या दिया था आपका, बायोलॉजी वर्ड दिया हुआ था, अकेले ने नहीं दिया था आपका, अकेले ने नहीं दिया था, इन्होंने दो साइंटिस्ट ने मिलकर ये वर्ड दिया हुआ था आपका, बायोलॉजी वर्ड दिया था। एक हमारे लैमार्क है प्लस हमारा ट्रेवी, ट्रेविरेनस। लैमार्क और जो हमारे ट्रेविरेनस है, इन्होंने बेसिकली ये वर्ड कब दिया था, 1802 में दिया था, 1802 में दिया था। तो 1802 में इन्होंने आपका बायोलॉजी आपका वर्ड दिया हुआ था। तो ये आपको लैमार्क के बारे में समझना है। चलिए, सर्वप्रथम कृत्रिम जीन का संश्लेषण प्रयोगशाला में किसने किया था? Who was the first to synthesized artificial gene in laboratory? Lab के अंदर आर्टिफिशियल जीन को एक तरीके से किसने तैयार किया था? चलिए आंसर करेंगे जी। तो भाई ये काम किसने किया था? आपके डार्विन ने, आपके वैलेंस ने, डॉक्टर हरगोविंद खुराना साहब ने, है ना। खुराना साहब है भाई, खुराना साहब माफ नहीं करेंगे भाई मेरे टाइपिस्ट को आज, भाई साहब उन्होंने खुराना साहब के नाम के साथ खुराना, है ना, डी लगा दिया भाई, खुरादा कर दिया है भाई।
बोलना पड़ेगा भाई, भाई बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं ये, खुराना साहब हैं, खुराना साहब है, है ना, खुराना साहब है। तो भाई साहब आंसर हो जाएगा डॉक्टर हरगोविंद खुराना जी ने। तो डॉक्टर हरगोविंद खुराना साहब ने क्या किया हुआ था भाई, लैब के अंदर आर्टिफिशियल जीन का सिंथेसिस किया था। अच्छा एक चीज और लिख लो भाई साहब, अगर कोई कहे कि बताओ आर्टिफिशियल जीन का सिंथेसिस तो किया हरगोविंद खुराना साहब ने, बट, आ, आ, टेस्ट ट्यूब में डीएनए का सिंथेसिस किसने किया बताओ जरा। टेस्ट ट्यूब में डीएनए सिंथेसिस, जो हमारा टेस्ट ट्यूब है जो बेसिकली वहां पर डीएनए का सिंथेसिस किसने किया, किसने किया जी, कोई बताएगा? टेस्ट ट्यूब के अंदर डीएनए का आपका संश्लेषण कॉर्नबर्ग ने किया था, कॉर्नबर्ग ने किया था, कॉर्नबर्ग ने किया था, तो कॉर्नबर्ग ने किया। और कृत्रिम जीन, आर्टिफिशियल जीन का सिंथेसिस किया हमारे हरगोविंद खुराना साहब ने। Move to the next question, एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? The exponent of one gene one enzyme theory was de Vries, Whittle एवं टैटम, लेमार्क और डार्विन। एक जीन याद रखिएगा और एक एंजाइम का जो बेसिकली थ्योरम है वो किसने दिया हुआ था? वो दिया था आपके बीडल और याद रखिएगा टैटम ने। बीडल और टैटम ने दिया हुआ था एक जीन एक एंजाइम का जो क्या है साथी, बेसिकली याद रखिएगा आपका सिद्धांत है। तो आपका एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत हमारे बीडल और आपके टैटम साहब ने दिया था। पॉइंट को नोट डाउन करिएगा आप सभी लोग, ठीक है जी, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं ना? बिल्कुल। अच्छा एक चीज और, एक सवाल आता है कि भाई साहब जो एंजाइम है वो वर्ड किसने दिया था? एंजाइम वर्ड, एंजाइम वर्ड किसने दिया था? तो एंजाइम शब्द दिया था कोहने साहब ने। किसने दिया था? कोहने ने। और इसका एक फिलॉसफी थी एंजाइम की, लॉक एंड की, लॉक एंड की, ताला चाबी, ताला चाबी परिकल्पना, लॉक एंड की फिलॉसफी, ताला चाबी याद रखिएगा आप सभी लोग, परिकल्पना, ताला चाबी परिकल्पना, लॉक एंड की फिलॉसफी जो दी थी आपके एमिल फिशर साहब ने। किसने दी थी? एमिल फिशर ने, एमिल फिशर ने दी थी आपकी ताला चाबी परिकल्पना। इसमें उन्होंने कहा था कि जैसे मान लीजिए एक आपका लॉक है और उसकी क्या है साथी हमारी की है, ठीक है ना, उसी प्रकार ये जो ताला है इसे हमने कार्य मान लिया, वर्क मान लिया, और चाबी को हमने मान लिया एंजाइम। तो जिस प्रकार एक ताले की एक ही चाबी हो सकती है, वैसी एक कार्य को करने के लिए एक ही एंजाइम आगे आ सकता है। मतलब एक ताले की एक निश्चित चाबी है, वैसे निश्चित कार्य को करने के लिए निश्चित एंजाइम वहां पर आपका आएगा। मतलब याद रखिएगा, अगर प्रोटीन का पाचन करना है स्टमक के अंदर तो पेप्सिन ही करेगा, कोई और नहीं करेगा। मतलब जैसे अब मास्टर की की बात अलग है, तो मतलब जैसे एक ताले की एक ही चाबी होती है। दूसरा याद रखिएगा बेसिकली चाबी उस ताले को नहीं खोल सकती, वैसे एक निश्चित काम के लिए निश्चित एंजाइम होंगे। कोई दूसरा एंजाइम आकर सोचे कि भाई साहब मैं क्या करता हूं, इस काम को कर देता हूं, लाइपेज सोचे कि वो प्रोटीन का डाइजेशन कर देगा तो नहीं होगा। अगर पेप्सिन सोचे कि वो भाई साहब माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एनर्जी बना देगा तो नहीं बनाएगा। फिक्स काम के लिए फिक्स एंजाइम है, ये उन्होंने समझाने की कोशिश की इस फिलॉसफी के द्वारा। चलिए जी, आनुवांशिक एवं विकासीय परिवर्तनों की संभावना उन जीव जातियों में अधिक होती है जिनमें प्रजनन होता है। Genetic and developmental changes are more, li- more likely in those species of organism in which reproduction take place. आपके through budding, through binary fission, through non-fertilization, through sexual reproduction. आप बताइए कि किन आप कह सकते हैं जीवों में विकास और जेनेटिक आपके बेसिकली चेंजेस ज्यादा होते हैं, किस मेथड से? चलिए किस मेथड से? चलिए जी, तो बेसिकली जहां पर क्या होगा, बाइनरी आपका कह सकते हैं फिजन होगा, द्विविभाजन होगा, तो वहां पर क्या होगा, द्विविभाजन होगा। तो एक जो हमारा शरीर है बेसिकली, एग्जाम्पल के लिए अमीबा, एग्जाम्पल के लिए हमारा अमीबा, तो जो अमीबा होगा मेरे प्यारे मित्र, इसमें बाइनरी फिजन होता है। एक अमीबा टूट कर क्या करता है, आपके एक अन्य अमीबा को आपका जन्म देता है। तो इस तरह से आपको समझना है, ये द्विविभाजन हो जाएगा। बडिंग कहां होगा साथी? बडिंग होगा बेसिकली आप कह सकते हैं जिसे बडिंग कहते हैं, मुकुलन कहते हैं, हाइड्रा में होगा, हाइड्रा में। और मैंने आपको यह भी बताया था हाइड्रा की जो जन दंश कोशिकाएं होती हैं वहां पर आपका एक पॉइजनस सब्सटेंस या जहरीला पदार्थ भी पाया जाता है, हमने इस बारे में भी बात की हुई है। वर्णांध व्यक्ति किन रंगों में भेद नहीं कर सकता? सपोज दैट कोई व्यक्ति कलर ब्लाइंड है, किन कलर्स में वो डिफरेंशिएट नहीं कर सकता, एक तरीके से आपको बताना है। आपका रेड और येलो, ग्रीन और येलो, ऑल कलर्स या आपके रेड और ग्रीन। अच्छा, होता कैसे है कलर ब्लाइंडनेस? तो आपके आंखों में चार लेयर्स पाई जाएंगी भाई, मैंने आपको कई बार बताया हुआ है। सबसे फर्स्ट है कंजक्टाइवा, कंजक्टाइवा, कंजक्टाइवा के बाद हमारा आ जाएगा कॉर्निया, कॉर्निया के बाद लेंस और लेंस के बाद हमारा रेटिना। ये चार लेयर्स हैं हमारी ह्यूमन आई में, चार लेयर्स है कंजक्टाइवा, कॉर्निया, लेंस और रेटिना। सर ये जो चार लेयर है, यहां पर जो हमारा बेसिकली कॉर्निया है, जो हमारा कॉर्निया है, कहां गया जी हमारा कॉर्निया है, तो कॉर्निया में दो सेल्स पाई जाएगी, एक हमारी कोन सेल्स, देन आपका रॉड सेल्स। कोन सेल्स और रॉड सेल्स ये क्या पाई जाएंगी, आपकी दो सेल्स पाई जाएंगी, कोन और रॉड, जिसे कहेंगे शंकु कोशिका जी, शंकु कोशिका। और रॉड सेल को क्या कहेंगे हम लोग, छड़ कोशिका, शंकु कोशिका। और रॉड सेल को कहेंगे हम सभी लोग छड़ कोशिका आपका। अब साथी यहां पर मामला यह है, कह कह रहे हैं भाई कलर ब्लाइंडनेस, कलर ब्लाइंडनेस के लिए कौन जिम्मेदार है, कोन सेल। तो कोन सेल में अगर बेसिकली याद रखिएगा, कोन सेल में पाया जाता है आपका शंकु कोशिका में पाया जाएगा। जैसे आपको मैं बताना चाहूंगा, जो हमारी शंकु कोशिका है, देखो जो हमारी शंकु कोशिका है साथी, अरे यार बोर्ड हैंग कर रहा है, एक सेकंड रुकिएगा, ठीक है जी। जो हमारी क्या है साथी, शंकु कोशिका है आपकी, कौन सेल है, वहां पर आयोडॉप्सिल, आयोडॉप्सिल पिगमेंट मिलेगा भाई। तो आयोडॉप्सिल पिगमेंट मिलेगा, और आयोडॉप्सिल जो पिगमेंट है बेसिकली याद रखिएगा, इसकी अगर कमी हो जाए तो रेड और बेसिकली ग्रीन कलर देखने में आपको प्रॉब्लम हो जाती है, रेड और ग्रीन कलर। तो आंसर क्या हो जाएगा, लाल और हरा रंग। मैंने कंसेप्ट आपको बताने की कोशिश की कि एक्चुअल में कलर ब्लाइंडनेस कहां से ओरिजिनेटेड होता है, कहां से उसकी उत्पत्ति होती है। आंखों में कॉर्निया, कॉर्निया में दो आपकी सेल्स हैं, रॉड सेल और आपका क्या कोन सेल, शंकु और छड़ कोशिका। तो जो कोन सेल होती है शंकु के आकार की आपकी संरचना होती है कोन सेल, वहां पर होता है आयोडॉप्सिल पिगमेंट, ये बनता है कैरोटीन से। लेकिन बाय डिफॉल्ट अगर due to the deficiency of carotene ये हमारा जो पिगमेंट है ये नहीं बन पाता है, नहीं बन पाएगा तो फिर क्या होगा जी, तब साथी कलर ब्लाइंडनेस होगा, मतलब लाल और हरा रंग एक तरीके से हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे, है ना। इसलिए आपने देखा होगा जब ट्रेन वगैरह में अभी जैसे लोको पायलट वगैरह के एग्जाम होंगे तो वहां पर क्या किया जाएगा, एक कलर ब्लाइंडनेस के लिए अलग से एक टेस्ट रखा जाता है, बिकॉज पता चले सिग्नल, तुम ट्रेन में बैठे हो तुम्हें तो दिख ही नहीं रहा लाल और हरा, और वहां तो हरे और लाल का ही गेम है, हरे और लाल लाल का ही गेम है, रेड मतलब जाना है, ग्रीन मतलब रुकना है, तुमने सिग्नल तोड़ दिया, तोड़ दिया भाई साहब ट्रेन के साथ फिर दिक्कत हो जानी है। तो भाई इसीलिए कलर ब्लाइंडनेस का पहले से ही टेस्ट क्या करते हैं वो लोग आपका कंडक्ट करा लेते हैं। कई लोगों को समझ नहीं आता है लेकिन ये प्रॉब्लम होती है कलर ब्लाइंडनेस की। आंसर हो जाएगा। चलिए जी, और ये जेनेटिक डिजीज है, जेनेटिक डिजीज है कलर ब्लाइंडनेस, आनुवंशिक रोग है। फल पकाने वाला, आए हाय भाई सब, आए हाय फल पकाने वाला, उसमें भी आम, मतलब यार गर्मी आ चुकी है आप सभी को पता है, और अब आम का सीजन आ रहा है भाई साहब, मतलब कितना बढ़िया मौसम आ रहा है, लेकिन ये बच्चे लाइक नहीं कर रहे हैं भाई साहब, लाइक नहीं कर रहे हैं भाई। तो जल्दी से एक बार यार लाइक कर दो अपने Dilawar sir के खातिर, बिहार अड्डा के नाते तो भाई लाइक करना बनता है यार। एट टाइम बॉम्ब नहीं फिट किया हुआ है हमने बटन में कि दबाओगे और भाई साहब ब्लास्ट हो जाएगा, या ऐसा नहीं है कि वहां से तुम्हारा ये जो लाइक का बटन है तुम्हारे आधार कार्ड से लिंक है कि जैसे ही तुमने यहां पर सेशन को लाइक किया तो बैंक अकाउंट से पैसे तुम्हारे काट लिए जाएंगे। भाई साहब ऐसा कुछ नहीं है। और अगर ऐसा भी लग रहा है तो ग्लव्स पहन के लाइक कर दो भाई। अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि सर ये जो हमारा फिंगरप्रिंट है वो लाइक के बटन पे जाएगा और अकाउंट से पैसे कट जाएंगे, ऐसा कुछ सिस्टम तो है नहीं, लेकिन फिर भी अगर ऐसा लग रहा है तो भाई ग्लव्स पहन के लाइक कर दो, लेकिन कर दो भाई, सभी के सभी लाइक कर देंगे एक बार सेशन को। फल पकाने के लिए इथाइलिन, ऑक्सिन, आपका काइनेटिन या उपयुक्त सभी, तो आंसर हो जाएगा आपका इथाइलिन, इथाइलिन हो जाएगा। अच्छा, इथाइलिन जिसे हम बेसिकली एथिलीन के नाम से जानते हैं, तो जो हमारा एथिलीन है ये फलों को पकाता है। फॉर्मूला क्या होगा भाई आपका, सी टू एच फोर हो जाएगा। अच्छा, इसके अलावा सर और कौन फलों को पकाता है? तो पहले मुद्दे की बात सुनो, ये जो फलों को पकाता है तो कृत्रिम तरीके से, नोट डाउन करना, कृत्रिम तरीके से, कृत्रिम तरीके से फलों को पकाता है, कृत्रिम तरीके से फलों को पकाता है भाई, कृत्रिम तरीके से फलों को पकाने का कार्य करता है आर्टिफिशियली, आर्टिफिशियली, आर्टिफिशियली क्या करता है आपका, फ्रूट्स की क्या करता है आपका, रिपनिंग करता है, आर्टिफिशियली फ्रूट्स की रिपनिंग करता है, कृत्रिम तरीके से आपके फ्रूट को पकाता है। ओ माफी चाहूंगा, माफी माफी चाहूंगा भाई, ये प्राकृतिक तरीके से, ये नेचुरली पकाता है यार, ये हमारा एथिलीन है ना, ये प्राकृतिक तरीके से पकाता है जी, प्राकृतिक तरीके से कहा, प्राकृतिक लिख आपका आर्टिफिशियल दिया, ये बेसिकली याद रखिएगा नेचुरली, ये नेचुरली। अगर कोई कहे आर्टिफिशियली, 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 अगर कोई कहे आर्टिफिशियली मतलब कोई कहे बेसिकली कृत्रिम तरीके से, कृत्रिम तरीके से, तो कृत्रिम तरीके से फलों को पकाने का कार्य करता है हमारा सी टू एच टू, जिसे कहते हैं एसिटिलीन, जिसे एसीटिलीन कहते हैं, जिसे एसिटिलीन कहते हैं। बेसिकली क्या करेगा, आर्टिफिशियली फ्रूट्स की रिपनिंग करेगा। और तीसरा होगा साथी आपका, थर्ड हो जाएगा कैल्शियम कार्बाइड सी ए सी टू, जिसे कहेंगे कैल्शियम कार्बाइड। तो कैल्शियम कार्बाइड होगा, ये भी बेसिकली याद रखना है आर्टिफिशियल, ये भी आर्टिफिशियल तरीके से क्या करेगा, फलों को पकाएगा। क्यों पकाएगा? क्योंकि एक काम करो, सी ए सी टू पे पानी मिला दो जरा, अब बताओ क्या बन रहा है। चलो मुझे बता दो, मैंने पानी मिला दिया है, तुम बस बता दो क्या बनेगा। सी ए सी टू में मैंने पानी मिला दिया है, तुम बताओ क्या बनेगा, क्या बनेगा, क्या बनेगा। ये सब थोड़ा सा देख लिया करो। देखो जी सर, आपने सी ए सी टू पे पानी मिला दिया है तो ये सी टू एच टू तो यहां से निकल जा रहा है, ये सी टू एच टू तो यहां से निकल जा रहा है, बिल्कुल ठीक है। प्लस ये क्या है जी आपका सी ए ओ है, कैल्शियम आपका ऑक्साइड है। तो सर इस तरह से हमने यहां पर देखा कि ये सी ए सी टू में जैसे पानी मिलाया तो सी टू एच टू आपका निकल गया, जिसे कहते हैं क्या, एसिटिलीन गैस। मतलब सर अल्टीमेटली जी हाँ, एसिटिलीन तो आर्टिफिशियली बनाता है, लेकिन ये एसिटिलीन बनता कैसे है? कैल्शियम कार्बाइड पर पानी मिलाने से। तो एक सवाल आता है कि कैल्शियम कार्बाइड पर पानी मिलाने से कौन सी गैस एमिट होगी, कौन सी गैस एमिट होगी? Acetylene gas. चलिए move to the next question जी, बिल्कुल समय जाया नहीं करेंगे, move to the next question. सूरजमुखी पौधे के बीजों में क्या होता है भाई? सनफ्लावर का जो बेसिकली क्या होता है आपका, अच्छा एक बताओ, कोई भी अगर मान लो क्या है फूल है, उसका रंग, उसका जो रंग होता है वो किसके लिए, मतलब कैसे होता है? गुलाब लाल भी है आपका, जो हमारा सूरजमुखी है वह पीला है, तो फूल का रंग उसमें उपस्थित याद रखिएगा वर्णी लवक पर क्या करेगा आपका, निर्भर करेगा भाई। जो अभी हमारा क्या है भाई साहब आपका क्रोमोप्लास्ट है, जो भी हमारा क्रोमोप्लास्ट है भाई साहब उस पर डिपेंड करेगा। मतलब आपको पता है कि जो हमारे प्लांट होते हैं उनमें अलग अलग तरीके प्लास्टिड्स पाए जाते हैं। क्लोरोप्लास्ट मतलब आपका हरित लवक पत्तियों में, क्रोमोप्लास्ट जो कि बेसिकली फूल के कलर के लिए, फल के कलर के लिए, बीज के कलर के लिए, बनाने का छिलका पीला होता है, सेब के चारों तरफ लाली होती है, तो सेब में लाली का, जैसे देखो मैं आपको बताता हूं, जैसे मान लो मैंने कहा कि भाई पपीता है, तो पपीता बेसिकली पीला है किसकी वजह से, सेब हमारा लाल है किसकी वजह से, गाजर हमारा लाल है किसकी वजह से जी, गाजर हमारा लाल है किसकी वजह से, तो क्या हो गया भाई आपका पपीता हो गया, सेब हो गया, गाजर हो गया। तो पपीते में पाया जाएगा एंथ्रोसाइनिन, क्या मिलेगा साथी, लाइकोपीन, ओ सॉरी ये यहां पर मिल जाएगा आपको बेसिकली जेंथोफिल मिलेगा भाई, जेंथोफिल्स, जेंथोफिल्स या कैरिकाजेंथिन। सेब में एंथ्रोसाइनिन मिल जाएगा, एंथ्रोसाइनिन मिल जाएगा भाई, एंथ्रोसाइनिन मिल जाएगा आपका। गाजर में कैरोटीन मिल जाएगा, कैरोटीन। तो ये क्या है साथी, ये हमारे बेसिकली क्रोमोप्लास्ट हैं जो आपके अलग अलग फलों में अलग अलग याद रखिएगा तरह से पाए जाते हैं। कहा गया सूरजमुखी के पौधे में जो आपका बीज, बीजों में आपका होता है, क्या होता है जी, फटाफट क्या होगा, क्या होगा जी आपका ऑयल होगा, क्या होगा जी आपका तेल हो जाएगा। चलिए अगला इलियोप्लास्ट है, इलियोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट बेसिकली याद रखिएगा, इलियोप्लास्ट किसका एक तरीके से संग्रहण करता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है इलियोप्लास्ट। इलियोप्लास्ट देखिए आपका जो प्लांट होता है साथी, मैं आपको बता दूं, आपका प्लांट होता है जो बेसिकली उसके पास क्या पाए जाते हैं, पौधे में क्या पाए जाते हैं, लवक पाए जाते हैं भाई, लवक बेसिकली जिसे कहेंगे हम सभी लोग प्लास्टिड्स। और प्लास्टिड्स क्या कार्य करते हैं भाई सब, फूड को बनाते भी हैं और स्टोर करते हैं। लवक क्या करते हैं आपका फूड का एक तरीके से डेवलपमेंट प्लस याद रखिएगा उसे स्टोर करते हैं, एक तरीके से उसको निर्माण भी करते हैं और उसके बेसिकली आपका एक तरीके से संचित भी करते हैं। अगर मैं बात करूं साथी, अगर मैं बात करूं कि जो लवक होते हैं, जो प्लास्टिड्स होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, तो सबसे पहला क्या होता है भाई हमारा हरित लवक। सबसे पहला होता है हमारा हरित लवक होता है, जिसे क्या कहते हैं भाई, क्लोरोप्लास्ट। सेकंड होता है आपका वर्णी लवक, जिसे कहते हैं हम सभी लोग क्रोमोप्लास्ट। थर्ड होता है भाई हमारा आवर्णी लवक।
ल्यूकोप्लास्ट। तो जो आवरणी लवक होता है ल्यूकोप्लास्ट है ना, देखो ये पाया जाता है पत्तियों में, मेरी बात समझना, ये पाया जाता है पत्तियों में, ये पाया जाएगा कहां पर आपके रंगीन भागों में, रंगीन भागों में। और ये लास्ट वाला जो है ये कहां पाया जाएगा बेसिकली रंगहीन भागों में, कलरलेस पार्ट्स में, ये कलरलेस पार्ट्स में पाया जाएगा। कहां पाया जाएगा जी आपका कलरलेस पार्ट्स में। कलरलेस पार्ट्स का मतलब होता है जो रूट्स होती हैं वहां पर। और बेसिकली रूट्स में आपके तीन तरह का होता है, ये तीन तरह का होता है भाई आपका, तीन तरह का होता है। एक इमाइलोप्लास्ट होता है, इमाइलोप्लास्ट होगा भाई, इमाइलोप्लास्ट होगा। एक हमारा इलियोप्लास्ट हो जाएगा, इलियोप्लास्ट होगा। और लास्ट वाला क्या होगा हमारा इल्यूरोप्लास्ट हो जाएगा। क्या होगा जी हमारा इल्यूरोप्लास्ट होगा, लिख लेना भाई, इल्यूरोप्लास्ट हो जाएगा। तो ये तीन तरह का हो जाएगा आपका basically amyloplast, elaioplast, elaeuroplast. Amyloplast, amyloplast क्या करेगा आपका स्टार्च, स्टार्च का क्या करेगा बेसिकली एक तरीके से स्टार्च को आपका क्या करेगा स्टोर करके रखेगा। इलियोप्लास्ट क्या करेगा हमारे प्रोटीन को स्टोर करके रखेगा जी, और सॉरी माफी चाहूंगा, प्रोटीन नहीं हमारे फैट को स्टोर करके रखेगा, वसा को स्टोर करके रखेगा। और जो इल्यूरोप्लास्ट है क्या करेगा भाई प्रोटीन को आपका स्टोर करके रखेगा। किससे स्टोर करके आपके प्रोटीन को आपके स्टोर करके रखेगा। तो बेसिकली यहां पर बात को समझना है ये क्या है सर। देखिए जो आपका प्लांट होता है उसमें फूड को बनाने के लिए और उसे स्टोर करने के लिए प्लास्टिड होते हैं। अच्छा, जैसे आपने देखा हरित लवक क्लोरोप्लास्ट, दूसरा है आपका वर्णी लवक आपका क्रोमोप्लास्ट, थर्ड वन आपका ल्यूकोप्लास्ट है। हमारा जो हरित लवक है क्लोरोप्लास्ट है, बेसिकली वो क्या करेगा पत्ती के अंदर पाया जाएगा, फोटोसिंथेसिस करेगा और साथ ही प्रोडक्शन ऑफ ग्लूकोज करेगा, साथ ही साथ ऑक्सीजन को एमिट करेगा। ये हो गया, ठीक है। अच्छा, सेकंड वाला क्या है, ये बेसिकली न्यूट्रिएंट से क्या करेगा, फलों को कलर दे देगा, फूलों को कलर दे देगा, बीजों को कलर दे देगा और उन्हें न्यूट्रिएंट्स देगा, बिल्कुल ठीक है। अब पतझड़ का मौसम जब आएगा तो पेड़ से सारे पत्ते गिर जाएंगे, पेड़ अकेला आपका रह जाएगा, उसका डंडा बस आपका रह जाएगा। उस दौरान तुम जाओ पेड़ को एक मतलब कूद जाओ उसके ऊपर, लटक जाओ उसके ऊपर, लेकिन फिर वो गिरेगा नहीं। सर पत्ती नहीं है तो फूड नहीं बन रहा है, फूड नहीं बन रहा है तो कमजोर पड़ जाना चाहिए, लेकिन उस दौरान वो अपने स्टोर्ड फूड को यूज करता है। तो जब उसके पास पत्ती थी, उसने प्रॉपर फूड बनाया था, तो जो एक्स्ट्रा फूड था उसे वेस्ट नहीं किया। हमारे पास तो घर में खाना बच जाता है, फेंक देते हैं, हालांकि खराब हो जाएगा, लेकिन ये क्या करेगा अपने बॉडी में, जैसे हम क्या करते हैं बेसिकली, हम जो खाना खाते हैं ग्लूकोज, वो एक्स्ट्रा जो ग्लूकोज होता है उसे क्या कर देते हैं, लिवर में हम स्टोर कर देते हैं ताकि इन फ्यूचर काम आए। वैसे प्लांट क्या करता है, जो उसके पास आपका स्टार्च है, जो उसके पास फैट है, जो उसके पास क्या है भाई, क्या है आपका प्रोटीन है, वो अपनी जड़ों में स्टोर करता है। जड़ों में तीन तरह के प्लास्टिड हैं, कौन कौन से आपके, इमाइलो, इलियो और इल्यूरो। इमाइलो स्टार्च को स्टोर करेगा, इसके बाद आपका क्या हो जाएगा बेसिकली इलियो, इलियो फैट को स्टोर करेगा और इल्यूरो करेगा हमारे प्रोटीन को स्टोर। तो इस तरह से पौधे के अंदर बेसिकली याद रखिएगा आपका फूड स्टोर भी होता है। अच्छा, लेकिन इनमें से सर सबसे इंपॉर्टेंट कौन है, स्टार्च वाला। इसे एनिमल इसे बेसिकली क्या कहते हैं भाई आपका आ, मतलब फूड के अंदर क्या होता है आपका, बेसिकली जो फूड होता है प्लांट का, प्लांट फूड कहते हैं, जो बेसिकली क्या होता है आपका स्टोर फॉर्म में पाया जाएगा। अगर कहीं कोई कहे कि सबसे ज्यादा कौन सी चीज स्टोर है, एमाइलोप्लास्ट में स्टार्च। इलियोप्लास्ट पूछा गया है, इलियोप्लास्ट कहां गया जी? फैट। कहां गया जी? वसा। अब लग रहा है कि तुम्हें कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी। 150 प्लस जल्दी से एक बारी शेयर करके तुम्हें सब कुछ बता दिया, सब कुछ, सब कुछ मतलब सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं है। अगला, वर्षा ऋतु में लकड़ी से बने दरवाजे फूल जाते हैं, क्यों फूल जाते हैं बताइए? आपने देखा होगा कि जो दरवाजे होते हैं लकड़ी के वो फूल जाते हैं वर्षा ऋतु में, because of, किसकी वजह से? आपका वाष्पोत्सर्जन, अंतःश्वसन, बाह्य श्वसन या जो बेसिकली याद रखिएगा बिंदु स्रावण, किसके कारण आपके जो बेसिकली याद रखिएगा आपका जो दरवाजे हैं वो आपके क्या हो जाते हैं, फूल जाते हैं। तो याद रखिएगा आपका इंट्रा एक्सप्लोरेशन, अंतः शोषण हो जाता है या अंतः अवशोषण हो जाता है, वो अपने अंदर पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। वाष्पोत्सर्जन का मतलब होता है पत्तियों के रंध्रों के द्वारा, पत्तियों के रंध्रों द्वारा, पत्तियों के रंध्रों द्वारा बेसिकली याद रखना अतिरिक्त जल का बाहर निकलना, अतिरिक्त जल का, अतिरिक्त जल का भाप में बदलना, भाप में बदलना, converting, converting extra water of plant body, of plant body into vapor, into vapor with the help of, with the help of, help of stomata, with the help of stomata. तो स्टोमेटा बेसिकली क्या होता है, रंध्र होते हैं जो, अब पौधे ने क्या किया भाई साहब, ये तुम्हारा पौधा है, पौधे ने क्या किया भाई साहब, फ्री का पानी मिल रहा था जमीन से, तो जाइलम टिश्यू को बोला जितना पानी है खींच लो, ठीक है, कहां लेकर आओ, पत्तियों तक लेकर आओ। ये पत्तियां हैं, ये क्या है साथी आपका, प्लांट की आपकी पत्तियां हैं। उसने कहा भाई साहब, जाइलम ने किससे कहा, प्लांट ने जाइलम से कहा जितना भी पानी है सब खींच लो भाई साहब, जो जरूरी है वो खींच लो भाई साहब। पत्तियों तक आपका एच टू ओ पहुंच रहा है, क्योंकि यहां पर बिना एच टू ओ के तो आपका क्या नहीं होगा, बिना एच टू ओ के तो आपका फोटोसिंथेसिस नहीं होगा। फिर पता चला यार पेड़ के अंदर ना पानी ज्यादा हो गया है, ज्यादा हो गया है, तो क्या होगा, हमारे बॉडी में जो पानी ज्यादा हो जाता है तो हम पसीने स्वेट के थ्रू, और तुम में से कुछ आशिक होंगे तो रो रो कर बहाकर, और सबसे ज्यादा मैक्सिमम यूरिनेशन के द्वारा, मूत्र के माध्यम से, और कुछ पानी मल के माध्यम से एक्सक्रीट हो जाता है। मल में भी तो भाई साहब, मल में भी तो आपका एक तरीके से पानी होता है, है ना, लेकिन मैक्सिमम जो एक तरीके से हम पानी को हमारे शरीर से निकालते हैं, मूत्र के माध्यम से निकालते हैं। और पौधा बेसिकली याद रखिएगा टॉयलेट तो जा नहीं सकता, तो ये बेसिकली पत्ती में जो आपका क्या है स्टोमेटा है, स्टोमेटा को क्या करेगा भाई साहब, ओपन करेगा। तो इसका जो एक तरीके से एक्सक्रीशन का सिस्टम है, आप कह सकते हैं जैसे हम लोग एक्सक्रीट करते हैं थ्रू दी टॉयलेट, है ना, यूरिनेशन, वैसे ये एक्स्ट्रा पानी को थ्रू दी आप कह सकते हैं लीफ से क्या करता है, बाहर निकालता है। यहां पत्तियों में रंध्र पाए जाते हैं और यहां से जो ज्यादा पानी है वो बेसिकली वाष्प के रूप में बाहर निकल जाता है। इस प्रोसेस को ट्रांसपिरेशन कहते हैं, समझना है जी। अच्छा, और बिंदु स्रावन की अगर हम बात करते हैं तो ये बेसिकली याद रखिएगा ये जल की हानि में आता है, वाष्पोत्सर्जन हानि में नहीं आता है, इसमें तो जो ज्यादा है उसको निकाल रहे हैं, लेकिन बिंदु स्रावन में जरूरी पानी निकलता है। आपने देखा होगा आपकी पत्ती के किनारे कोने में एक बूंद आपकी दिखाई देती है, तो वो बूंद से पानी का निकलना आपका बिंदु स्रावन है, जल की हानि के अंतर्गत आता है। पौधा चाह नहीं रहा निकालना, लेकिन निकल जा रहा है। बूंद के रूप में जल की हानि बिंदु स्रावन। पादपों द्वारा वायुमंडल में जल परिवर्तन की प्रक्रिया क्या कहलाती है बताइए जी। ये तो अभी जस्ट हमने डिस्कस किया हुआ है, जस्ट हमने पीडीएफ के लिए आप सभी लोग टेलीग्राम के अंदर Dilawar sir science club Telegram group का हिस्सा बन सकते हैं। बिकॉज ऑफ कि अभी मेरा जो बिहार अड्डा का कम्युनिटी वाला सेक्शन है ऐप पे वो बना नहीं है, जैसे ही वो बनता है तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी कहां पर, बेसिकली हमारे एप्लीकेशन पर। तब तक आप टेलीग्राम का इस्तेमाल करके Dilawar sir science club Telegram में आप चार शब्द लिखेंगे, आपको चैनल मिल जाएगा, वहां पीडीएफ मिल जाएगी। नोट्स बनाइए क्योंकि नोट्स बनाना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कल तक बता देता हूं कि ऐप में कहां पर मेरी कम्युनिटी है और कहां पर आपको पीडीएफ मिलेगी, तब तक आप पीडीएफ इस माध्यम से ले सकते हैं। ठीक है जी, चलो जी, तो यहां पर क्या है, पादपों द्वारा वायुमंडल में जल का परिवर्तन वाष्पोत्सर्जन कहलाता है हमारा, ट्रांसपिरेशन कहलाता है, जो ट्रांसपिरेशन कहलाता है, नोट डाउन कीजिएगा। और देखो लाइक नहीं कर रहे हैं भाई, लाइक नहीं कर रहे हैं, लाइक नहीं कर रहे हैं, बहुत नाइंसाफी है जी। चलो ठीक है, काफी कुछ तो लाइक किया हुआ है, लेकिन जिस क्वांटिटी में लाइक होने चाहिए वो क्वांटिटी नहीं दिखी। चलो एक क्वेश्चन हम होमवर्क देते हैं, अल्फांजो एक प्रजाति है, तो यहां पर आपको बताना है अल्फांजो जो है वो एक किस चीज की आपकी प्रजाति है। कल मैं आपसे वादा करता हूं, कल थर्टी प्लस क्वेश्चंस तो कम से कम हम कवर करेंगे विथ एक्सप्लेनेशन, विथ याद रखिएगा एक्सप्लेनेशन, विथ एक्सप्लेनेशन।